हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. और आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं world history, विश्व का इतिहास। दरअसल यूपीएससी के मेंस के जीएस के पेपर वन में आपने देखा होगा कि भारत के इतिहास और संस्कृति के साथ-साथ सिलेबस में कुछ टॉपिक हमारे विश्व इतिहास से भी पूछे जाते हैं। world history के भी कुछ टॉपिक्स हमें आप और हमें आपको सिलेबस में दिख जाते हैं। तो आज से बीच-बीच में लगातार मैं सेशंस लेता रहूंगा world history के। और पिछले साल भी मैंने world history पढ़ाया था, आप में से कई लोगों ने शायद देखा होगा, और यदि नहीं देखा हो तो इस कोर्स में आप उसको कंप्लीट कर लीजिएगा। 2023 और 2022, 2022 का मेंस देने वाले और 2023-24 को टारगेट करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो इस सीरीज को देख सकते हैं और इससे अपना world history कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, खास करके 18वीं सदी के बाद का जो विश्व का इतिहास है और उसमें जो प्रमुख घटनाएं हैं बहुत सारी। जैसे हम शुरुआत करेंगे प्रबोधन से, एज ऑफ एनलाइटमेंट, प्रबोधन काल क्या था, इसका क्या महत्व था, इसकी क्या विशेषताएं थी और प्रबोधन क्यों आया। इससे जुड़े हुए विचारक बड़े महत्वपूर्ण हैं, जैसे रूसो, मॉन्टेस्क्यू, वॉल्टेयर। या इसके बाद हम बात करेंगे अमेरिका की क्रांति, फ्रांस की क्रांति और प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, रूस की क्रांति, चीन की क्रांति, औद्योगिक क्रांति, सोवियत संघ का पतन, शीत युद्ध, सब कुछ जो जो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट चीजें पूछी जा सकती हैं वो सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगर आप इस साल मेंस देने वाले हैं या अगले साल या उसके अगले साल को टारगेट कर रहे हैं तो आप सभी लोग इस सीरीज से फायदा उठा सकते हैं। सबसे पहले आप लोग मुझे एक बार बता दीजिए कि आवाज आ रही है मेरी? Can you hear me? एक बार कंफर्म कर दें सभी लोग, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? नमस्कार सभी को, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो भाई आप सब लोग? ठीक है, तो session को लास्ट तक देखिएगा। आज हम लोग प्रबोधन काल के बारे में बात करेंगे और उसके बाद आज हम बात करेंगे अमेरिका की क्रांति। दो टॉपिक हमें आज पढ़ना है, प्रबोधन काल और अमेरिका की क्रांति। तो लास्ट तक अगर आप session को डेढ़ दो घंटा देखेंगे तो पूरा आपका ये दोनों टॉपिक यहाँ पर अभी होने वाला है।
चलिए शुरू करते हैं। अनअकैडमी इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग platform है और आप में से कोई भी इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से घर बैठे कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकता है, ठीक है, अपने यूपीएससी की। और वाई अनअकैडमी, अनअकैडमी ही क्यों? क्योंकि अनअकैडमी आपको देता है वाइडेस्ट चॉइस ऑफ एडुकेट जो है एडुकेटर्स। जितने एडुकेटर्स यहाँ पर आपको मिलेंगे एक एक सब्जेक्ट हिंदी में, इंग्लिश में, बाइलिंगुअल में, इतने आपको किसी platform पर वेराइटीज ऑप्शंस नहीं मिलेंगे। फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप अपने कोर्सेज को चेंज कर सकते हैं। अनलिमिटेड टाइम, मतलब यहाँ पर आप जितनी बार चाहें एक ही session को अनलिमिटेड टाइम देख सकते हैं। इसमें आपको डाउट क्लियरिंग जो है सेशंस भी होते हैं, इसमें आपको बढ़िया से नोट्स भी फिजिकल फॉर्म में अनअकैडमी घर तक भेजता है, printed notes, live mentorship, end to end preparation और टॉपर्स, टॉपर्स का मार्गदर्शन और गाइडेंस तो है ही। पिछले लगातार कुछ सालों से अनअकैडमी टॉपर्स देता रहा है और आप भी अगले टॉपर्स यहाँ से हो सकते हैं। अभी आपके पास एक ऑफर बहुत बढ़िया है कि अगर आप दो साल या उससे ज्यादा का अनअकैडमी का Subscription लेंगे तो एक साल का Subscription आपको यहाँ से अनअकैडमी फ्री दे रहा है। Just use my referral code C K L I V E, C K live referral code use करके आप में से कोई भी दो साल या उससे ज्यादा के Subscription के साथ एक साल का Subscription फ्री में अभी प्राप्त कर सकता है इस रेफरल कोड का यूज करके। ये लिमिटेड टाइम ऑफर है। फिर Unacademy UPSC CSE combat के बारे में आपको पता ही है कि हर सप्ताह संडे को, हर संडे को यहाँ एक टेस्ट होता है यूपीएससी का, जिसमें आप भाग ले सकते हैं फ्री में, कई सारे प्राइजेस जीत सकते हैं, स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। और अगर आपको एक पर्सनल कोच चाहिए डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस के साथ, तो आप आइकॉनिक Subscription भी ले सकते हैं। C K live referral code use करेंगे तो टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो आपके पास कई सारे ऑप्शन हैं, आप एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल का प्लस या आइकॉनिक जो Subscription आपको लेना है, आप यहाँ मेरा रेफरल कोड अप्लाई करेंगे C K L I V E और टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको यहाँ से मिलेगा। सो इस रेफरल कोड को अप्लाई करना ना भूलें और इसके साथ आपको मिलेगा मेरा पब जो है पर्सनल गाइडेंस। तो विश्व इतिहास हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. अब सभी लोग जरा यहाँ ध्यान दीजिएगा पूरी तरह से, कमेंट में कोई क्या कह रहा है पीडीएफ के बारे में, ये सब बात अभी आप बाद में सोचिएगा। पहले मैं जो पढ़ा रहा हूं उसको समझने की कोशिश करिए, क्योंकि एक बार समझना और हमेशा की टेंशन खत्म। अगर आप आज नहीं समझेंगे तो अगली बार फिर किसी मास्टर के session में जाके यही चीज समझनी पड़ेगी आपको, या इसी वीडियो को बार-बार देखना पड़ेगा समझने के लिए। इसलिए अभी मैं समझा रहा हूं तो थोड़ा सा ध्यान से इसको समझ लीजिए।
ठीक है, तो ये है विश्व इतिहास का सिलेबस। मेंस का जो यूपीएससी का जीएस का पेपर वन है उसमें हमसे विश्व इतिहास में क्या-क्या पूछा जाता है या पूछा जा सकता है, पहले आपको कम से कम ये पता होना चाहिए। तो अगर आप सिलेबस को देखें तो विश्व इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक आपसे पूछे जा सकते हैं, तो सबसे पहले यहाँ देखो, आपसे पूछा जाएगा विश्व इतिहास में अठारहवीं सदी और उसके बाद की घटनाएँ, मतलब 1700 के बाद में 18वीं शताब्दी में क्या हुआ, उसके बाद में जो महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं, जैसे प्रबोधन वगैरह के बारे में मैं आपको बता रहा था, एज ऑफ एनलाइटमेंट, तो ये आपसे पूछा जाएगा। इसमें अमेरिका की क्रांति भी आ जाएगी, क्योंकि आपको पता है अमेरिकी क्रांति, फ्रांस की क्रांति 18वीं शताब्दी में दुनिया में घटित प्रमुख घटनाओं में से थी, है ना। हम लोग बाद में इस पर डिस्कस करेंगे। मैं आपको अमेरिका की क्रांति भी आज पढ़ाऊंगा, आगे मैं आपको फ्रांस की क्रांति भी पढ़ाऊंगा, औद्योगिक क्रांति भी पढ़ाऊंगा। तो ये प्रमुख घटनाएं 18वीं सदी और बाद की हम लोग देखेंगे। फिर हमें पढ़ना है औद्योगिक क्रांति, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। आपको पता है कि जब दुनिया में बड़े पैमाने पर मशीनों से उत्पादन होने लगा और बहुत ज्यादा उत्पादन में वृद्धि हुई, तो हम उस घटना को औद्योगिक क्रांति के नाम से जानते हैं। तो औद्योगिक क्रांति कहाँ हुई, आप सभी जानते हैं कि इसकी शुरुआत इंग्लैंड से हुई, ब्रिटेन से हुई। तो औद्योगिक क्रांति ब्रिटेन से ही क्यों शुरू हुई, क्या कारण थे कि औद्योगिक क्रांति दुनिया में कहीं और से शुरू नहीं हुई, ठीक है, तो हम बात करेंगे उसके ऊपर। उसके साथ साथ इसके क्या परिणाम हुए, क्योंकि इसके कुछ पॉजिटिव्स हैं और कुछ नेगेटिव हैं। औद्योगिक क्रांति से कुछ जो है सकारात्मक परिणाम मिलेंगे आपको, कुछ नकारात्मक भी हैं। फिर हम बात करेंगे विश्व युद्ध। विश्व युद्ध में हम दोनों विश्व युद्ध देखेंगे, 1914 से 1918 तक पहला विश्व युद्ध हुआ। तो पहले विश्व युद्ध में क्या-क्या हुआ, कौन जिम्मेदार था, किस प्रकार से पहला विश्व युद्ध हुआ, इसमें आप देखेंगे पहले विश्व युद्ध में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, टर्की ये मिलके जो है ऑटोमन साम्राज्य लड़े थे। दूसरे विश्व युद्ध में भी आपको जर्मनी मिलेगा जापान और इटली के साथ। तो दोनों विश्व युद्ध पर, उनके कारणों पर, परिणामों पर बात करेंगे। राष्ट्रीय सीमाओं का पुनः सीमांकन देखेंगे। उपनिवेशवाद, चूंकि भारत भी इसका शिकार रहा है, आपको पता है कि हम भी 200 साल लगभग अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं, तो भारत में भी ब्रिटिश जो है राज कर रहा था। दुनिया के कई देश भारत की तरह गुलाम थे, उपनिवेश थे, और यहाँ तक कि आपको पता होगा पहला विश्व युद्ध भी इसी चक्कर में हो गया। उपनिवेशों की लड़ाई, कौन ज्यादा से ज्यादा देशों पर अधिकार रखता है, कैसे रख सकता है, इस चीज को लेकर आप देखोगे कि पहला विश्व युद्ध हुआ। तो उपनिवेशवाद जिससे बहुत लंबे समय तक संघर्ष हुआ, भारत ने भी संघर्ष किया, हमारे कई सारे क्रांतिकारी स्वतंत्रता संघर्ष सेनानी यहाँ पर शहीद हुए। उपनिवेशवाद की समाप्ति, कैसे उपनिवेशवाद दुनिया में समाप्त हुआ। उसके बाद राजनीतिक दर्शन जैसे साम्यवाद, अलग-अलग विचारधारा। कई सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है ना, पूछे सर साम्यवाद में, समाजवाद में, पूंजीवाद में अंतर क्या है? तो साम्यवाद, पूंजीवाद, समाजवाद, इन विचारधाराओं पर बात करेंगे, समाज पर उनके प्रभाव पर बात करेंगे और कई सारी घटनाएं आधुनिक विश्व के इतिहास की जिन्होंने हमें प्रभावित किया है। आपको पता है बहुत सारी क्रांतियां तो है ही, जैसे रूस की क्रांति, चीन की क्रांति, ये सब तो है। इसके अलावा भी कई सारी घटनाएं हैं, जैसे शीत युद्ध, शीत युद्ध पर भी हम लोग बात करेंगे, उपनिवेशवाद पर भी हम बात करेंगे, गुटनिरपेक्ष आंदोलन पर हम बात करेंगे, ठीक है। बहुत सारे टॉपिक है जो यहाँ से हमें डिस्कस करने हैं। आ गया समझ में? तो ये विश्व इतिहास है और ये विश्व इतिहास के टॉपिक है, क्लियर, जो हमें पढ़ने हैं। आपसे यूपीएससी में इन इन चीजों के बारे में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। यहां देखो, अगर आप भारत में इतिहास को देखें, हिस्ट्री को, तो एक तो प्री में हिस्ट्री आता है। यूपीएससी के सिलेबस के हिसाब से चलें तो हमसे प्री में इतिहास पूछा जाता है, और प्री में आपसे क्या पूछा जाता है? आपसे प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास पूछा जाता है। आपसे भारतीय कला और संस्कृति के क्वेश्चन, आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, आधुनिक भारत का इतिहास पूछा जाता है। मतलब प्रीलिम्स में हमें विश्व इतिहास या world history पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये सारी चीजें यहाँ आपसे नहीं पूछी जाएगी। लेकिन मेंस में आप देखेंगे कि आपसे विश्व इतिहास के बारे में पूछा जाता है, और ये मैं आपको अभी बता चुका हूं कि विश्व इतिहास से हमसे मेंस में क्या-क्या पूछा जाता है या जा सकता है। इसके साथ मेंस में हमसे वही आधुनिक भारत का इतिहास, भारत की संस्कृति और प्राचीन मध्यकालीन भारत का इतिहास भी पूछा जाता है। अब जरा एक बार विश्व के इतिहास को देखें कि कैसे पढ़ सकते हैं। तो आप भारत के इतिहास को तीन भागों में बांटते हैं ना, आवाज आ रही है कि नहीं आ रही मेरी? आप विश्व के, भारत के इतिहास को तीन भागों में बांटते हैं, प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। प्राचीन भारत का इतिहास हमारा हड़प्पा काल से, उससे पहले से लेके आप देखेंगे हर्षवर्धन के काल तक आपको मिलेगा प्राचीन भारत का इतिहास। फिर हमारे यहाँ सल्तनत काल का, मुगल काल का जो इतिहास है वो मध्यकालीन भारत का इतिहास। और उसके बाद भारत में आप देखते हैं कि अंग्रेजों के आने के बाद, खासकर औरंगजेब की मृत्यु 1707 के बाद का जो इतिहास है वो आधुनिक भारत का इतिहास माना जाता है। वैसे ही क्या हम दुनिया के, विश्व के इतिहास को भी बांट सकते हैं? बिल्कुल बांट सकते हैं। पूरे विश्व के इतिहास को भी ठीक है, पूरे विश्व के इतिहास को भी हम तीन भागों में बांट सकते हैं। सबसे पहले देखो प्राचीन भारत, प्राचीन विश्व का इतिहास, ये शुरू होता है आरंभ से पांचवी सदी तक, जो रोमन साम्राज्य है, है ना, जो रोमन साम्राज्य का पूरे बारे में सुनते होंगे प्राचीन काल में, प्राचीन काल से लेकर तो पांचवी सदी तक रोमन साम्राज्य के काल तक ये जो इतिहास है ये प्राचीन विश्व का इतिहास। फिर पांचवी सदी से लेके तो चौदहवीं और सोलहवीं सदी का पुनर्जागरण तक का इतिहास, ये मध्यकालीन विश्व का इतिहास कहलाता है। और फिर हम बात करते हैं आधुनिक विश्व का इतिहास। हमें यही पढ़ना है। जब हम विश्व इतिहास के बारे में बात करते हैं ना, जब हम world history की बात करते हैं, तो आधुनिक विश्व के इतिहास में आपको यही पढ़ना है। पुनर्जागरण के बाद से लेके आज तक का इतिहास आधुनिक विश्व का इतिहास है। एक बार डिटेल में बता दूं आपको क्या-क्या इसमें आपको जो है पता होना चाहिए। प्राचीन भारत विश्व का जो इतिहास है, प्राचीन विश्व के इतिहास में मैंने आपसे कहा कि आरंभ से पांचवी सदी तक इसमें क्या-क्या था। इस काल की खासियत है कि समाज पूरी तरह से, राज्य व्यवस्था पूरी तरह केंद्रीकृत थी, लौकिक जीवन पर बल दिया जाता था, यहाँ मानव केंद्र में था, मानवतावाद पर बल दिया जाता था, तर्क, विवेक और स्वतंत्रता की बात होती थी, प्रकृति पूजन से जो है दुनिया थी और जागा हुआ समाज था। ये प्राचीन इतिहास है। मतलब इस काल में मानव जो है तर्क की, बुद्धि की बात करता था और जागा हुआ था, बीच में सो गया। ठीक है, आपने सुना है पुनर्जागरण का मतलब क्या होता है? पुनर्जागरण का मतलब है सोए हुए को जगाना। जो इंसान पहले जगा हुआ था और वो सो गया तो उसको जगाने को कहते हैं पुनर्जागरण। तो दुनिया पहले जगी हुई थी, पहले लोग जो है ना वो थोड़े से तार्किक थे, बुद्धिमान थे और तर्क की कसौटी पर बात करते थे। बाद में दुनिया सो गई। सो गई से मतलब यह है कि दुनिया में तर्क पर बात करना बंद कर दिया गया, परंपरा के नाम पर आंख बंद करके चीजें की जाने लगी। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन नहीं उठा सकता उन परंपराओं पर। तो ये हो गया सोया हुआ समाज। फिर इसको जगाया गया तो चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच पुनर्जागरण का काल आया और फिर दुनिया को फिर से जगाया गया। इस काल में यूरोप की पश्चिमी भाग की राजधानी रोमन साम्राज्य में रोम थी, इटली में, और पूर्वी राजधानी तुर्की में कस्तुनतुनिया हुआ करती थी। ठीक है, अब मध्यकालीन इतिहास में क्या आता है, विश्व के मध्यकाल के बारे में बस ये कोई डिटेल में नहीं बताऊंगा, मैं सिर्फ आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं कि विश्व का इतिहास कैसे आगे बढ़ा है। आगे आप बढ़ेंगे ना तो पांचवी सदी के बाद दुनिया में जो मध्यकालीन इतिहास, तो इसमें क्या हुआ, इसमें आप देखेंगे रोमन साम्राज्य का पतन हो गया, विघटन हो गया, सामंतवाद जो है वो धीरे धीरे आने लगा। यहाँ भूमि स्वामी जमींदार टाइप के लोग और सैनिक वर्ग के लोगों का बोलबाला हो गया, मतलब एक प्रकार से विशेष जो है अधिकार वाला एक वर्ग आ गया। चर्च व्यवस्था थी, यहाँ पर पूरी तरह से चर्च हावी था, हर एक चीज पर चर्च का नियंत्रण था यहाँ की लोगों के व्यक्तिगत जीवन पर, और राजा क्या करता है नहीं करता है इस पर भी चर्च का नियंत्रण था। तो ये वो काल था जब चर्च जो है बहुत शक्तिशाली हुआ करता था। आप जो बोलते हैं ना सेक्युलरिज्म, पंथ निरपेक्षता, यही से आया, क्योंकि जब चर्च बहुत ज्यादा शक्तिशाली हुआ तो चर्च को मतलब धर्म को राज्य से अलग करने की मांग उठने लगी कि राज्य एक अलग चीज है, धर्म एक अलग चीज है। इसके बाद में आप देखेंगे कि चर्च का पतन हुआ और फिर धर्म को अलग कर दिया गया राज्य से। इस काल में आपको कर्मकांड बहुत मिलेंगे। कर्मकांड से मतलब है कि बहुत ज्यादा रूढ़िवादिता, मानव का जीवन जो है बंधन युक्त हो गया, कुछ भी इंसान अपनी मर्जी से नहीं कर सकता था, मानवीय स्वतंत्रता जो है बाधित हुई और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि इस काल का मानव सो गया। भारत में भी आप देखते हो कि भारत में भी पुनर्जागरण आया है ना। हमारे यहाँ भी राजा राम मोहन राय को हम पुनर्जागरण का अग्रदूत कहते हैं। क्यों? हमारा समाज भी सोया हुआ था, हमारे समाज में भी कई रूढ़ियां और परंपराएं थी। परंपरा के नाम पर लोग बहुत घटिया चीजें भी कर रहे थे। सती प्रथा जैसी जो है बुराई और कई सारी बुराइयां आपको भारत के समाज में मिलेंगी। और यही वो काल था जब भारत के लोगों को भी जगाने की आवश्यकता महसूस हुई। फिर कई सारे सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन भारत में आप देखते हो। तो ऐसे ही दुनिया में भी ऐसा ही हुआ था कि पहले जो है मानव सो गया बीच में। आधुनिक विश्व का जो इतिहास है वो पुनर्जागरण के बाद शुरू होता है। जब यूरोप में पुनर्जागरण आया, लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ, वहां विज्ञान को बढ़ावा दिया गया, तर्क को बढ़ावा दिया गया, तो फिर लोग दिमाग का प्रयोग करने लगे। और फिर आगे का इतिहास आप सभी जानते हैं कि क्या हुआ, रोमन साम्राज्य की पुरानी प्रवृत्तियां फिर से आ गई, फिर से मानव तर्क की बात करने लगा, लौकिक जीवन पर बल देने लगा, स्वतंत्रता की बात करने लगा, बंधन से मुक्त हो गया। बस ये। तो हमें विश्व के इतिहास में जो आपसे पूछा जाता है यूपीएससी में 18वीं सदी और उसके बाद का इतिहास। तो देखो 18वीं सदी में हमें क्या-क्या पढ़ना है, मैं आपको थोड़ा सा सिलेबस बता दूं, टॉपिक्स बता दूं जो हम पढ़ेंगे। 18वीं सदी की प्रमुख घटनाओं में सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा प्रबोधन। कुछ लोगों ने आप में से पढ़ रखा होगा और कुछ ने नहीं पढ़ा होगा। प्रबोधन को क्या कहते हैं? प्रबोधन को कहते हैं एज ऑफ एनलाइटमेंट। मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे बच्चों को नहीं पता कि सर ये क्या चीज है। थोड़ा सा रुकिएगा, अभी मैं इसको डिटेल में समझाऊंगा कि प्रबोधन का मतलब क्या है। तो हम प्रबोधन काल पर देख, सबसे पहले हम क्या-क्या पढ़ेंगे, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं कि हम इस सीरीज में कौन-कौन से टॉपिक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करने वाले हैं। तो प्रबोधन पढ़ेंगे, अमेरिका की क्रांति, अमेरिका जो आज दुनिया का आपको सबसे विकसित देश दिखाई देता है, इस क्रांति का बड़ा उसमें योगदान है। इस क्रांति ने न सिर्फ अमेरिका को बल्कि दुनिया के कई देशों को प्रेरणा दी। भारत भी अमेरिका की क्रांति से प्रेरित हुआ, बल्कि वो जो नारा है ना, वो नारा आपने सुना होगा, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। ये नारा तो आज तक लोगों के दिमाग में जो है बैठा हुआ है और ये नारा जो है हमेशा दिया जाता रहा है। तो अमेरिका की क्रांति इतिहास में एक बहुत बड़ी घटना है, है ना। आपने सुना होगा प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा कभी ना कभी जरूर सुना होगा। तो अमेरिका की क्रांति के बाद अमेरिका आजाद हो गया, स्वतंत्र हो गया। बोस्टन की टी पार्टी वगैरह सब मैं आपको बताऊंगा। अमेरिकी क्रांति क्यों हुई, अमेरिका की क्रांति के क्या कारण थे, उस पर हम बात करेंगे। और हम ये भी देखेंगे कि अमेरिका की क्रांति के क्या परिणाम हुए। इसके बाद दुनिया में पहला लिखित संविधान आया। आप इतना तो जानते होंगे कि दुनिया का सबसे पहला लिखित संविधान अमेरिका में आया। तो ये संविधान कई सारे संविधानों के लिए फिर बाद में जो है प्रेरणा स्रोत बना। इस संविधान को देखकर कई सारे देशों ने मौलिक अधिकारों को अपनाया। इस संविधान को देखकर कई सारे देशों ने अपने यहाँ भी ऐसी ही व्यवस्था और प्रणाली को अपनाया। भारत में भी तो मौलिक अधिकार का कॉन्सेप्ट यहीं से आया है। आप जानते हैं ना संविधान का भाग तीन, ये हमने कहीं ना कहीं अमेरिका से ही लिया है। हम इस मामले में अमेरिका से प्रभावित हैं। हमारी प्रस्तावना का जो विचार है हमारे दिमाग में, वो अमेरिका के संविधान की प्रस्तावना से आया। फिर दूसरी बड़ी क्रांति है फ्रांस की। उसी समय लगभग कुछ समय के अंतराल पर आपको एक और क्रांति मिलेगी दुनिया में 18वीं शताब्दी में, और ये क्रांति है फ्रांस की। अमेरिका की तरफ फ्रांस की क्रांति ने भी दुनिया को बहुत ज्यादा बदल दिया, बहुत जो है परिवर्तन आया। और फिर इसके बाद तो वो क्रांति जिसकी वजह से आज आप का जीवन मशीनों से भर गया है। सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक हमारे हाथ में गैजेट्स, मशीनें और ये जो कुछ भी आप देख रहे हो ना, ये सब औद्योगिक क्रांति की देन है। तो औद्योगिक क्रांति के बारे में बात, ये चार टॉपिक्स हो गए हमारे अठारहवीं सदी के, समझ गए? अठारहवीं सदी के ये चार टॉपिक हम लोग देखेंगे। फिर आगे बढ़े तो 19वीं सदी में क्या-क्या काम की घटनाएं हमारे हैं। 19वीं सदी में उपनिवेशवाद मैं आपको पढ़ाऊंगा। उपनिवेशवाद का मतलब ये क्यों लाया गया, इसके क्या मतलब रहे, इसके क्या परिणाम रहे, ये सब देखेंगे। उसके साथ देखेंगे अमेरिका का गृह युद्ध। अब अमेरिका आजाद तो हो गया, लेकिन आपको पता होगा कि अमेरिका के आजाद होने के बाद वहां उत्तर और दक्षिण में गृह युद्ध छिड़ गया। तो अमेरिका का गृह युद्ध किस प्रकार से उसका दूसरा स्वतंत्रता संग्राम बन गया और अमेरिका के गृह युद्ध के बाद में एक संयुक्त राज्य अमेरिका कैसे अस्तित्व में आया, वो हम देखेंगे। इटली और जर्मनी का एकीकरण, ये दुनिया की महत्वपूर्ण घटनाएं हैं। तो इटली जर्मनी का एकीकरण 19वीं सदी की घटनाओं में है। फिर 20वीं सदी में तो झड़ी लगी हुई, अगर हम दुनिया के 20वीं सदी के, मतलब मैं आपको उस काल की बात कर रहा हूं जब हम आजादी के लिए लड़ रहे थे ना, आप भारत के स्वतंत्रता का इतिहास पढ़ते हैं, आप पढ़ते हैं 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ, स्वदेशी बहिष्कार आंदोलन जो है हो गया, उसके बाद में हमारे यहाँ पर कांग्रेस का विभाजन हो गया, उसके बाद में आप देखेंगे कि हमारे यहाँ सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है असहयोग आंदोलन हुआ, जलियांवाला बाग रॉलेट एक्ट हुआ। फिर आप जाएंगे तो उधर 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ। तो उस समय दुनिया में क्या चल रहा था? जिस समय भारत में आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी, उस समय दुनिया में भी बहुत सारी बड़ी-बड़ी घटनाएं हुई। उस समय की दुनिया भी उथल-पुथल से भरी हुई थी। मेरी बात समझ रहे हैं? उस समय की दुनिया में क्या हो रहा था? उस समय दुनिया में सबसे पहली घटना जो बड़ी हुई वो हुई पहला विश्व युद्ध। 1914 से 1918 तक ये पहला विश्व युद्ध लड़ा गया। भारत का भी इससे लेना देना, क्योंकि हमने भी अंग्रेजों को पूरा सहयोग किया, सपोर्ट किया, और हम तो चाहते थे कि अंग्रेज जो है जीते और उसके बाद में वो हमारे यहाँ पर संवैधानिक सुधारों को लागू करे। आया समझ में? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो पहले विश्व युद्ध में एक तरफ आपने देखा होगा जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, ऑटोमन साम्राज्य, दूसरी तरफ ब्रिटेन था, फ्रांस था, रूस था, इटली था, जापान था, अमेरिका था। फिर वर्साय की संधि को मैं आपको बताऊंगा, इसमें हम लोग वर्साय की संधि पर बात करेंगे। वर्साय की संधि जर्मनी के साथ में एक अपमानजनक संधि थी, इससे जर्मनी के लोगों का आत्मगौरव आहत हुआ और इसी वजह से हिटलर जैसी शैतान का उदय हुआ। रूस की क्रांति 1917 में जब युद्ध चल रहा था ना, तभी आप देखोगे कि दुनिया में एक इतनी बड़ी घटना घट गई कि जिसने पूरी दुनिया के सोचने विचारने का तरीका और नजरिया ही बदल दिया। रूस की क्रांति दुनिया में जितनी घटनाएं आज तक हुई है, मानव सभ्यता के आरंभ से लेकर आज तक की जितनी घटनाएं हुई है, उनमें अगर मैं कहूं कि सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक है रूस की क्रांति, जिसने दुनिया को बदल दिया। तो रूस की क्रांति एक इंपॉर्टेंट टॉपिक। फिर उसी के बाद में यहाँ पर दो, इटली में फांसीवाद और जर्मनी में नाजीवाद जैसी विचारधाराओं का उदय हुआ। ये क्या थी, इन पर बात करेंगे। यहीं पर मैं आपको मुसोलिनी और हिटलर के बारे में बताऊंगा। फिर दुनिया में आई आर्थिक मंदी। आप सभी जानते हैं कि उसी काल में दुनिया में इतनी बड़ी महामंदी आई कि बहुत बड़े-बड़े देश भी जो है और उनके किले जो है वो ढह गए। पूंजीवाद पर लोग प्रश्न उठाने लगे और उसी समय दुनिया के कई देशों ने समाजवाद का दामन थाम लिया। आखिर समाजवाद इतना लोकप्रिय इसीलिए हुआ क्योंकि इस मंदी में भी समाजवाद ने जो है धारा के विपरीत चल के दिखाया। तो हम समाजवाद की उपलब्धि देखेंगे, वैश्विक आर्थिक मंदी देखेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध। तो उस सब का परिणाम ये हुआ कि ये जो आप देख रहे हो ना, ये सारे कारण हैं दूसरे विश्व युद्ध के, ये सारे कारण हैं। पहला विश्व युद्ध, रूस की क्रांति, फांसीवाद, नाजीवाद, आर्थिक मंदी, ये सब कारण बन गए दुनिया में दूसरी या सबसे बड़ी तबाही के। ये दूसरा विश्व युद्ध था, लेकिन इतिहास में इससे बड़ी मानवता को लेकर कोई चोट नहीं है। इतना बड़ा जो है नुकसान दुनिया ने कभी नहीं देखा। ये एक बड़ा बड़ी जो है घटना है दूसरे विश्व युद्ध। फिर आप देखेंगे चीन की क्रांति, हमारे पड़ोसी देश में भी बड़ी समस्याएं तब चल रही थी। तो अब हम बात करेंगे माओ त्से तुंग, सुन यात सेन वगैरह के बारे में। तो चीन की क्रांति देखेंगे, उसके बाद आता है शीत युद्ध। दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद क्या हुआ? दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद में एक तरफ अमेरिका और दूसरी तरफ सोवियत संघ, दो बड़ी शक्तियां, बाकी सब खत्म, सिर्फ दो लोग रह गए मुकाबले में। तो दुनिया दो ध्रुवी हो गई और इन दोनों का जो तनाव था वो इस लेवल का था कि इसको एक प्रकार का युद्ध कहा गया। कई बार ऐसा होता है ना कि आप किसी से लड़ नहीं रहे पर आपका युद्ध चल रहा है, आप उसको देख के ही अपनी नाक भौं सिकुड़ लेते हैं, गुस्से से लाल हो जाते हैं, आंखों में खून उतर आ जाता है और उस व्यक्ति के भी जो है हाथ पैर लाल पड़ जाते हैं और उसको भी एकदम दांत भींचने लगता है, लगता है कि ये दोनों अब एक दूसरे को पीटेंगे, अब पीटेंगे, ऐसी स्थिति। तो ये था शीत युद्ध। 1991 तक, 1945 में पहले विश्व युद्ध के खत्म होने के बाद से 1945 से 1991 तक दुनिया जिस घुटन भरे माहौल में जी रही थी ना, इसको हम कहेंगे घुटन भरा माहौल। एक प्रकार से दम घुटने लगा था दुनिया का कि ये क्या हो रहा है। तो ये शीत युद्ध था। आखिरकार ये अपने आप खत्म हो गया क्योंकि सामने वाली पार्टी जो है वो खुद ही खत्म हो गई, तो फिर लड़ने लायक कोई बचा ही नहीं, अमेरिका अकेला ही बच गया। तो सोवियत संघ के पतन और विघटन के साथ में दूसरा ये शीत युद्ध खत्म हो गया। फिर तीसरे विश्व युद्ध और गुट निरपेक्ष आंदोलन की बात। अब आप कहेंगे सर तीसरा विश्व युद्ध तो हुआ ही नहीं। तो तीसरा विश्व युद्ध हुआ नहीं, लेकिन उसकी संभावनाएं बार-बार जताई जाती हैं। जैसे अभी आपने देखा होगा कि लेटेस्ट में रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध हुआ और तनाव हुआ, तो दुनिया कहीं ना कहीं आंख बंद करके डर लगने लगा कि कहीं तीसरा विश्व युद्ध शुरू नहीं हो जाए। तो तीसरा विश्व युद्ध, और फिर हम बात करेंगे गुट निरपेक्ष। भारत ने और कई देशों ने एक बढ़िया जो है कॉन्सेप्ट दिया गुट निरपेक्षता का, सोवियत संघ का विघटन, उपनिवेशवाद और औपनिवेश, इसे नेम आंदोलन के नाम से आप जानते हो ना, नेम मूवमेंट, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट। फिर हम बात करेंगे जापान का आधुनिकीकरण, ये सब।
ये सब जो घटनाएं मैंने आपको बताई है, ये सारी घटनाएं दुनिया में 20वीं सदी के इतिहास से जुड़ी हुई है। भारत की आज़ादी से पहले और भारत की आज़ादी के बाद आज तक ये चीजें दुनिया में आपको लगातार मिलेंगी। जैसे गुटनिरपेक्षता, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन कब आया? आप सभी जानते हैं कि गुटनिरपेक्ष क्वेश्चन कैसे बनते हैं। देखो, गुटनिरपेक्ष आंदोलन जो है वो आया था दूसरे शीत युद्ध में, दूसरे विश्व युद्ध के बाद। अब शीत युद्ध खत्म हो गया तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन भी खत्म हो जाना चाहिए। इसका क्या मतलब रह गया अब? पर क्या ये आज भी प्रासंगिक है? अब इसका रोल चेंज हो गया है। गुटनिरपेक्ष आंदोलन की हमें आज भी जरूरत है कि नहीं? तो इसका आंसर है कि आज भी हमें जरूरत तो है, पर अब इसकी भूमिका बदल गई है, इसका रोल चेंज हो गया है। ठीक है, तो हम बात करेंगे गुटनिरपेक्ष आंदोलन के ऊपर भी, इसकी प्रासंगिकता के ऊपर, और ये 20वीं सदी का इतिहास। चलिए तो शुरुआत करते हैं हमारे पहले टॉपिक से। कई सारे बच्चे ये क्वेश्चन बार-बार पूछते हैं, सर प्रबोधन क्या होता है? इसे इंग्लिश में बोलते हैं एज ऑफ एनलाइटमेंट, इसे प्रबोधन या ज्ञानवाद का युग कहते हैं। एकदम सिंपल है, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं भाई, सीधी सी बात है। दो तरह के लोग कौन से होते हैं? दो तरह के लोग मतलब एक तो वो लोग होते हैं कि जो आंख बंद करके सब मान लेते हैं। हमारे यहाँ पे ऐसे लोगों को कान के कच्चे भी कहा जाता है। आपने उनसे कहा कि बिल्ली रास्ता काट जाती है और उससे काम बिगड़ जाता है तो वो मान गया, और उसने जो है घर से निकलते समय पहले बिल्ली को इधर उधर देखना शुरू कर दिया, कहीं कोई आसपास बिल्ली तो नहीं है, और अगर बिल्ली है तो मैं पहले निकल जाता हूँ, कहीं ऐसा ना हो मेरे से पहले निकल जाए। तो एक तो लोग वो होते हैं, दूसरे लोग वो होते हैं जो आपकी बातों को सुनने के बाद थोड़ी अकल लगाते हैं, अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाते हैं और वो लॉजिक लगाते हैं कि अगर आप ये कह रहे हो कि बिल्ली के रास्ता काटने से काम बिगड़ जाता है, तो वो सम, वो एक बार सोचेंगे कि आपके काम का और बिल्ली का लॉजिक क्या है। ठीक है, बिल्ली के निकलने से और आपके काम के बीच का कनेक्शन क्या है, कैसे बिल्ली के निकलने से मेरा काम बिगड़ जाएगा, इसका क्या लॉजिक क्या है। तो दो तरह के लोग हैं। अब दुनिया में मैंने आपसे कहा कि पहले वो लोग थे कि जिन्हें जो कहो वो मान लिया। बीच में एक समय ऐसा आया था दुनिया में, मैंने आपको बताया मध्यकालीन विश्व का इतिहास, तब दुनिया ज्यादा दिमाग नहीं लगा रही थी और परंपरा के नाम पर सारी चीजें होती थी। अगर किसी पादरी ने कह दिया कि ऐसा कर दो तो कर लिया, बिना सोचे समझे कर लिया। तो ये वो काल था जब कोई तर्क की बात नहीं करता था, कोई विज्ञान की बात नहीं करता था और एक प्रकार से दुनिया सोई हुई थी। मेरी बात समझ रहे हैं? आया कि नहीं आया समझ में? अब ये क्या है प्रबोधन काल के, जब दुनिया जगी और दुनिया में फिर से बोध हुआ कि हम ये क्या कर रहे हैं, तो इसी काल को प्रबोधन काल कहते हैं। दरअसल 1650 से लेकर 1780 ईस्वी का जो काल है, आप नोट कर सकते हैं ये काल, ये समय 130 वर्ष का समय, 1650 से लेकर 1780 के बीच का जो काल है, इस काल को प्रबोधन काल के नाम से जाना जाता है।
मतलब ये हमारी सत्रहवीं और अठारहवीं दोनों शताब्दी से जुड़ा हुआ, सत्रहवीं अठारहवीं सदी दोनों से जुड़ा हुआ, पर इसके परिणाम बड़े भयानक, मतलब अच्छे हैं, इसके परिणाम बड़े हैं। ठीक है, अर्थ देखो, सबसे पहले बात करेंगे प्रबोधन क्या होता है, फिर विशेषता। मेरी एक खास बात यह कि मैं जब भी कोई चैप्टर पढ़ाता हूं ना, तो उस चैप्टर को पढ़ाने के पहले ही ये बात बता देता हूं कि इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है, ताकि आपके दिमाग में भी एक क्रम या सीक्वेंस रहे कि हमें क्या-क्या इसके बारे में जानना है। भाई ऐसा नहीं हो कि एकदम से सरप्राइज कि ये चीज तो मैंने, मैंने सोची नहीं थी और सर पढ़ा रहे हैं। तो विशेषताएं क्या है इसकी? ज्ञान को विज्ञान से जोड़ दिया गया, मतलब वही लॉजिक, हर एक चीज में लॉजिक लगाना शुरू किया गया। पहले क्या होता था ना, पहले व्यक्ति सुन लेता था, उसको बिना सोचे समझे कर लेता था। अब इंसान सुनने के बाद पहले सोचता है और फिर करता है। ज्ञान को विज्ञान से जोड़ना, प्रयोग और परीक्षण पर बल दिया जाना, प्रयोग परीक्षण पर बल दिया है मतलब किसी भी चीज को टेस्ट करके, ऐसे बिना सोचे समझे नहीं माना। कारण और कार्य संबंधों का अध्ययन किया गया। कोई भी चीज जो दुनिया में होती है ना, तो बिना कारण से नहीं होती है। जैसे अगर सुबह दिन निकलता है, सूर्य उदय होता है, तो कोई कारण होता है। रात को सूर्य अस्त होता है, अंधेरा छा जाता है, तो कोई कारण होता है। भूकंप आता है तो बिना कारण के नहीं आता, ज्वालामुखी फटता है तो बिना कारण के नहीं होता। दुनिया में कोई चीज बिना कारण के नहीं होती, अकारण नहीं होती। तो कार्य और कारण का संबंध जानना। पहले ये होता था कि जो भी चीज हो रही है ना, उसके कारण को लेकर कोई प्रश्न नहीं उठा सकते। अगर कोई व्यक्ति ये कह दे कि भूकंप क्यों आ रहा है, तो उसको मार दिया जाता था। क्यों? क्योंकि आप भगवान के काम में दखल दे रहे हो, ये प्रकृति का काम है, हम नहीं जानते क्यों, हम, हम समझ ही नहीं सकते। वो लोग ये मानते थे कि ये हमारी समझ से बाहर है, अगर भूकंप आ रहा है तो ये देवीय शक्ति का काम है, इसको मान लो चुपचाप। लेकिन हमने जब ज्ञान से विज्ञान को जोड़ा तो हमें पता चला कि भूकंप क्यों आता है, और भूकंप की वजह से कई सारे लोगों की जान हमने बचाई कि नहीं इस ज्ञान की वजह से। आज आप देखो कि सुनामी पहले भी आती थी, सुनामी आज भी आती है, चक्रवात पहले भी आते थे, आज भी आते थे। पर जब चक्रवातों का अध्ययन कर लिया तो कितने लोगों की जान बचाने में सक्षम हुए। पहले भी भूकंप आते थे, आज भी आते हैं, लेकिन आज हमने कितनी सारी जो है व्यवस्थाएं कर रखी है ताकि कम से कम नुकसान हो। भूकंप को रोकना हमारे हाथ में नहीं है, हम भूकंप को रोक नहीं सकते, लेकिन उससे होने वाले नुकसानों को, प्रभावों को कम तो कर सकते हैं। तो ये कार्य कारण संबंध, फिर प्रकृति पर बल, मानवतावाद पर बल, यहाँ पर मानव केंद्र में आया, समानता की बात की गई, ठीक है, देववाद और प्राकृतिक धर्म की बात की गई, ये इसकी विशेषताएं। फिर यहाँ कुछ विचारक हैं जिनके बारे में आपको पता हो, मैं तीन विचारकों के बारे में आपको शॉर्ट में बताऊंगा, ज्यादा नहीं, तीन, रूसो, मॉन्टेस्क्यू और वॉल्टेयर। इनके विचार क्योंकि आज भी प्रासंगिक है। आपने पढ़ा होगा शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत, पढ़ा है कभी? पढ़ा ही होगा। पॉलिटी पढ़ने वाला हर बच्चा शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत पढ़ता है। कार्यपालिका, ठीक है, विधायिका और न्यायपालिका तीनों अलग-अलग है, ये आपको पता है।
ठीक है, विधायिका का काम कानून बनाना, कार्यपालिका का काम कानून लागू करना और न्यायपालिका का काम उस कानून पर निर्णय सुनाना। तो शक्ति पृथक्करण या आप जो बात करते हो ना, क्या हम हम कहते हैं सेपरेशन ऑफ पावर, भारत के संविधान के अनुच्छेद 50 में लिखा है कि राज्य कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण करेगा। क्या आप जानते हैं कि ये कहां से आया, ये किसके दिमाग की उपज है? कहीं से तो आया होगा। ये इस बंदे की दिमाग की उपज है। इस बंदे का नाम है मॉन्टेस्क्यू, एडविन मॉन्टेस्क्यू का नाम मैं आपको बता दूं। और मॉन्टेस्क्यू की किताब थी, इसकी किताब का नाम मैं आपको बता दूं, इसकी किताब का नाम था the spirit of laws, the spirit of laws. इसी बंदे ने सबसे पहले बोला कि कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका की शक्तियों को बांट दो। मॉन्टेस्क्यू को पढ़ना इसलिए जरूरी क्योंकि शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत समझना है। आया समझ में? तो इसके बाद हम वॉल्टेयर पे बात करेंगे। वॉल्टेयर, रूसो, वॉल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू, तीन विचारक मैं आपको बताऊंगा। और आखिर में हम देखेंगे निष्कर्ष के रूप में प्रबोधन का परिणाम कि इस पूरे के पूरे घटना से हुआ क्या, दुनिया पर क्या प्रभाव पड़ा भाई इसका। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? एकदम शांति से पढ़ते पढ़ते हौले हौले समझते समझते चलिए, किसी तरह का कोई प्रेशर अपने दिमाग पर नहीं डालना है। पांच मिनट के अंदर सब कुछ समझने की कोशिश ना करें, ठीक है। थोड़ा सा अपने दिमाग को शांत रखकर समझेंगे, सब समझ में आएगा। तो प्रबोधन का अर्थ, सबसे पहले प्रबोधन, मैंने आपसे कहा कि प्रबोधन का मतलब होता है व्यक्ति को सही और गलत का बोध होना या बोध कराना, एक प्रकार से जगाना। पुनर्जागरण काल के बाद में ना लोग बाग मानवतावाद, तर्क और वैज्ञानिक खोजों पर बल दे रहे थे, तो इसी प्रवृत्ति को हम क्या कहेंगे, जब व्यक्ति तर्क को जो है बल देने लगता है, तर्क की बात करने लगता है, विज्ञान की बात करने लगता है, मानवतावाद की बात करने लगता है, तो यही प्रवृत्ति प्रबोधन कहलाती है। आ गया समझ में? परिपक्वता की चिंतन की परिपक्व अवस्था ही प्रबोधन कहलाती है। देखो कैसे पता चलेगा आपको कि कोई इंसान प्रबोधन उसमें है या नहीं, कैसे पता करो? मैं आपको बताता हूं, बड़ा आसान तरीका है। यदि व्यक्ति काम को करने से पहले लॉजिक लगाता है, यदि व्यक्ति काम को करने से पहले सोचता है, अपनी अकल लगाता है कि ये काम करना चाहिए कि नहीं और क्यों करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो आप कह सकते हैं कि उसमें ये परिपक्वता है। और यदि व्यक्ति बस फलाना बाबा जी ने कहा था, मौलवी ने कहा था, साधु ने कहा था, जो फलाना ढिकाना, सब मान लिया आंख बंद करके, मतलब उसमें वो परिपक्वता नहीं है। ठीक है, ये हो गया प्रबोधन का अर्थ। अब इसकी विशेषता है, इसने ज्ञान को विज्ञान से जोड़ा।
ठीक है, अगर हमें ये बात पता है कि हर साल भारत में एक निश्चित समय पर जून जुलाई के बाद में पानी आता है, हमें पता है ये बात, ये हमारा ज्ञान है। पर हमें किसी ने कहा कि ये तो सिर्फ ईश्वरीय ताकत से हो रहा है, ये ईश्वरीय चीजें सारी, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। और अगर कोई व्यक्ति पढ़ा लिखा है और जिसने समझा हुआ है मानसून सिस्टम को, तो वो जानता है कि ये क्यों होता है। हर साल भारत में गर्मी पड़ती है और गर्मी पड़ने की वजह से लो प्रेशर बनता है और उसके बाद में मानसूनी हवाएं आती है और तब जाके भारत में पानी आता है, मानसून आता है। तो ज्ञान को विज्ञान से इसमें जोड़ा जाता है और कहा जाता है कि सत्य वही है जिसका प्रयोग और परीक्षण किया जा सके। कई बार इंसान सच की खोज में होता है, सच क्या होता है, ट्रुथ क्या होता है। तो प्रबोधन के हिसाब से, प्रबोधन काल के चिंतकों के हिसाब से सच वही है जिसको आप परीक्षण कर सकें, जिसका आप लॉजिक निकाल सकें। ज्ञान आस्था का विषय नहीं है, बल्कि तर्क और प्रमाण से युक्त होता है। कई बार लोग कहते हैं ना कि क्वेश्चन मत कीजिए, क्वेश्चन करिए। अगर कोई आपसे कहता है कि ये बात जो है हमारे पुरखों से चली आ रही है, तो उस पर क्वेश्चन करिए कि ऐसा क्यों होता है, क्योंकि अगर वो सही है तो आपको आंसर मिलेगा और यदि वो गलत है तो उसका कोई आंसर नहीं मिलेगा, बस चल रहा है। सती प्रथा, कोई लॉजिक था उसका, लेकिन चूंकि परंपरा से चली आ रही थी तो लोग कर रहे थे। अगर कोई पूछे तो उसको जो है समाज से बाहर कर दे, जाति से बाहर कर दे। तो ये आस्था का विषय नहीं है ज्ञान। ज्ञान जो है तर्क और प्रमाण से युक्त होता है। अब मध्यकाल में क्या हुआ ना, मैंने आपको बताया, मध्यकाल में ये बताया गया था कि सृष्टि जो है ना ये ईश्वर द्वारा निर्मित है, मानव द्वारा इसको समझा नहीं जा सकता। ये सब मध्यकाल के बोए हुए बीज हैं। मध्यकाल में दुनिया में ये बात फैल गई कि इंसान जो है वो, मानव जो है वो कुछ नहीं कर सकता, जो भी करते हैं सब ईश्वर करते हैं और हम चाह के भी कुछ नहीं कर सकते और हम इस सृष्टि को, इस संसार को समझ नहीं सकते क्योंकि ये दुनिया भगवान ने बनाई, ये दुनिया मानवीय समझ से परे है, आप इसे समझ नहीं सकते। इसलिए मध्यकाल में यह सूत्र वाक्य प्रचलित हो गया कि जहां ज्ञान का प्रकाश आलोकित नहीं होता वहां विश्वास की ज्योति से रास्ता दिखाई देता है। लोग यहां तक कहने लगे कि जहां ज्ञान से बात नहीं बनती ना, वहां आस्था से बात बन जाती है। ठीक है, तो ये एक प्रकार से सोए हुए समाज की निशानी है। लेकिन बाद में प्रबोधन काल के आने पर बहुत कुछ बदला, क्योंकि वो इस बारे में ये कहते हैं जानो तब मानो। जब तक आप किसी को जानते नहीं तब तक आप उसे मानिए मत। मैं आपको बता दूं कि फलाना इंसान ऐसा है, फलाना व्यक्ति बहुत अच्छा है, मैंने आपको सामने उसकी खूब तारीफ कर दी, तो क्या जरूरी है कि मैं सही तारीफ कर रहा हूं? मान लीजिए कि आपको किसी व्यक्ति से शादी करनी है, विवाह करना है, और कोई व्यक्ति उसे आपके पास लेके आया किसी को और कहता है, उसकी तारीफ में कसीदे करता है कि ये व्यक्ति बड़ा समझदार है, होशियार है, इससे ज्यादा इंटेलिजेंट दुनिया में कोई नहीं है, तो क्या बस उसकी बात सुन के उससे शादी या विवाह कर लोगे?
ये बताओ। नहीं ना? आप पहले उस व्यक्ति को खुद टटोलोगे कि क्या सच में ये व्यक्ति वैसा है जैसा कहा जा रहा है? क्या ये व्यक्ति सच में बुद्धिमान है, समझदार है, दयालु है, या जो भी क्वालिटीज होने चाहिए किसी अच्छे इंसान में, क्या इसमें है कि नहीं? इसी को कहते हैं जानो तब मानो। पहले जानो, पहले समझिए, जानिए, उसके बाद मानिए। अगर आँख बंद करके आप चीजों पर विश्वास करने लगे तो फिर तो हो गया आपका, ठीक है। कारण कार्य संबंधों का अध्ययन, प्रबोधन के चिंतन का मुख्य तत्व क्या है जानते हैं? कारण और कार्य के संबंध का अध्ययन, कि कोई भी का घटना किसी भी पूर्ववर्ती घटना के उत्तरदायी होती है जो एक कारण के रूप में मौजूद होती है। आप कोई भी चीज देखिएगा दुनिया में, कोई भी एक्स वाई जेड, तो कोई भी घटना क्या बिना किसी कारण के होती है? नहीं होती ना, उसके पीछे कोई तो कारण होगा और उस कारण का ही वो परिणाम है। तो इनका ये मानना था कि आप अगर किसी घटना को देख रहे हो तो उसके कारण को जानने की कोशिश करो, ठीक है। और अगर कारण के बारे में आप नहीं जानते हो तो फिर आप गलती कर रहे हो। इस कारण को जानना इसलिए आवश्यक है कि प्रकृति की विनाशक गतिविधियों से मानव की रक्षा की जा सके। ये आप भी जानते हो, अगर हम ज्वालामुखी के, भूकंप के, आप पढ़ते हो ना कारण, आप लोग जो जियोग्राफी पढ़ते हैं, हम लोग भूगोल पढ़ते हैं सिलेबस में, तो आप पढ़ते हो ना भूकंप क्यों आते हैं, कारण क्या है, ज्वालामुखी क्यों आते हैं, कारण क्या है, चक्रवात क्यों आते हैं, कैसे बनते हैं। तो जितनी विनाशकारी घटनाएँ हैं, बाढ़, चक्रवात, सूखा या जो भी घटनाएँ जिनसे दुनिया में जान माल की हानि होती है, क्या उनके कारणों को जानना जरूरी नहीं है? और उनके कारणों को जानना इसलिए जरूरी है ताकि हम उनसे इंसानियत को बचा सकें, मानवता को बचा सकें, ठीक है। तो मानव की रक्षा के लिए हमें उन कारणों को जानना ही होगा, ठीक है। ये इसका एक सबसे बड़ी विशेषता है। फिर इन्होंने मानवतावाद पर बल दिया। प्रबोधन काल की ये दूसरी विशेषता अगली है कि ये मानवतावाद पर बल देते। मानवतावाद का मतलब क्या है? मानवतावाद का मतलब ये कि ये मानव को अपनी विचारधारा के केंद्र में रखते हैं। इनका ये मानना था, ठीक है, मध्य युग में ये माना जाता था कि मानव जन्म से पापी है, इसलिए वह प्रकृति के रहस्यों को नहीं जान सकता। और देखो कारण कैसे कैसे बताया जा रहा है, कारण कैसे कैसे बताए जा रहे हैं कि भाई मानव प्रकृति के रहस्यों को नहीं सुलझा सकता, मानव प्रकृति के रहस्यों को नहीं जान सकता। क्यों? तो इसका कारण बताया कि वो तो वो तो पापी है, वो तो अज्ञानी है, वो समझ ही नहीं सकता। बताइए क्या आप ऐसी चीजों को सपोर्ट कर सकते हैं? पर दुनिया ऐसी ही थी प्रबोधन काल के पहले। प्रबोधन के चिंतकों का मानना है कि मानव जन्म से अच्छा और विवेकशील है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बताऊँ कि पहले भारत में छुआछूत चलता था, आपको पता है, हमारे यहाँ जातिगत भेदभाव बहुत ज्यादा था। हमारे यहाँ अछूत या शूद्र वर्ण के लोगों को, नीची जाति के लोगों को आम जनता के साथ रहने की अनुमति नहीं थी। वो वो सारे काम नहीं कर सकते थे जो ऊंची जाति के लोग कर सकते थे। ऐसा क्यों? क्या उनमें योग्यता नहीं थी? क्या निचली जाति में पैदा हुआ व्यक्ति योग्य नहीं होता था? क्या निचली जाति में पैदा हुए व्यक्ति के पास बुद्धि नहीं होती थी? सब होती थी, लेकिन हम ये मानते थे, हमारे यहाँ ये माना जाता था कि वो नीची जाति में पैदा हुआ है इसलिए वो अछूत है और वो बाकी लोगों के जैसा नहीं हो सकता। क्या आप इस विचारधारा को सपोर्ट कर सकते हो? तो इनका ये मानना था, जबकि हम सब जानते हैं, अगर आप ये मानते हैं कि हर मानव जन्म से बराबर होता है, आप किसी भी जाति में पैदा हो जाइए, आपके किसी जाति में पैदा होने से आपकी बुद्धि का कोई लेना देना नहीं है। आप किसी भी जाति में पैदा होंगे और उसके बाद भी आप एक अच्छे बुद्धिमान समझदार व्यक्ति हो सकते हैं। तो जन्म से तो सब बराबर होते हैं ना। एक जो बालक पैदा होता है ना, बच्चा शिशु जो होता है, अबोध बालक, वो तो एक जैसे होते हैं सारे, उनमें बुद्धि का स्तर, उनमें ज्ञान का स्तर सब बराबर होता है। वो तो धीरे धीरे आगे जाके चीजें डिसाइड होने लगती है ना। तो इनका ये मानना था कि मानव जन्म से अच्छा है, विवेकशील है और विकास के क्रम में वह धर्माधिकारियों के हाथ में पड़ गया है और भ्रष्ट और स्वार्थी हो गया है। कई सारे जो होते हैं ना धर्म के ठेकेदार, इनके हाथों में पड़ने की वजह से, इनकी बातों में आ जाने की वजह से हमारे कई लोग भटक जाते हैं। आपने देखा होगा कि भारत में कई बार ऐसा होता है कि कई सारे तांत्रिक मांत्रिक टाइप के लोग लोगों से गलत काम भी करवा लेते हैं, करवा लेते हैं ना, क्योंकि उनकी बातों में आके व्यक्ति अंधा हो जाता है, अपना विवेक छोड़ देता है और उसके बाद में वो गलत काम भी कर लेता है। कई सारे लोग अपने परिवार में अपने बच्चों, अपने पत्नी, अपने पति के साथ भी गलत काम कर लेते हैं ऐसे लोगों की बातों में आके। तो इनका ये कहना है कि इन लोगों की वजह से वो भ्रष्ट और स्वार्थी हुआ है, लेकिन वो है नहीं। तो मानव को इस भ्रष्ट आचरण से मुक्त होकर प्रत्येक मानव का सम्मान करना चाहिए, हर मानव को एक जैसा मानना चाहिए। यही है प्रबोधन काल में मानववाद। ठीक है, प्रबोधन के चिंतकों ने प्रकृति पर भी बल दिया और कहा कि प्रकृति स्वतंत्र और सौंदर्य है और सौंदर्यता से परिपूर्ण है। तो इनका ये मानना था, जैसे प्रकृति स्वतंत्र है ना, कि आपने देखा हो कहीं से भी हवा चलने लग जाती है, कहीं से भी पानी बहने लग जाता है, जैसे प्रकृति स्वतंत्र है वैसे मानव भी स्वतंत्र है। और मानव जो है उस पर किसी भी तरह का नियंत्रण अच्छी बात नहीं है। विकास के क्रम में मानव पर कई प्रकार के नियंत्रण लगा दिए गए हैं और वो अधीन हो गया है। तो इन लोगों ने मानव की स्वतंत्रता पर बल दिया।
मानवीय स्वतंत्रता पर। मैं एग्जाम्पल दूं आपको कि जैसे हमारे यहाँ कई लोग कहते हैं कि जाति से बाहर, कास्ट से बाहर, इंटर कास्ट कोई मैरिज करने जाए तो इंटर कास्ट मैरिज करने जाता है तो हमारे यहाँ लोग उसे करने नहीं देते। माता पिता, परिवार वाले, समाज वाले, रिश्तेदार उस पर प्रेशर बनाते हैं कि तुम जाति से बाहर, समाज से बाहर शादी नहीं कर सकते। तो बताइए उसकी स्वतंत्रता का क्या हुआ? वो अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी के इस निर्णय को भी नहीं ले सकता। आप परंपरा के नाम पर, आप इन सारी चीजों के नाम पर किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता भी छीन लेते हैं। समझे मेरी बात अब? तो ये वही चीज है कि मानव जो है ना वो स्वतंत्र है और मानव को अपने हिसाब से चीजें करने का अधिकार होना चाहिए। तो ये मानवीय स्वतंत्रता पर बल देते थे। फिर इन्होंने देववाद या प्रकृति, प्राकृतिक धर्म पर बल दिया। मतलब ये कहते थे कि मानव कर्म कांड से मुक्त होकर आचरण करे, कुछ भी नहीं। अगर आपने कभी राजा राम मोहन राय को पढ़ा हो, आप राजा राम मोहन राय के, विवेकानंद के विचारों को यदि पढ़ें तो आपको ये सारी चीजें वहां मिल जाएंगी। वो लोग इन्हीं चीजों से प्रेरित थे, उनका भी यही मानना था और इसीलिए उन्होंने भारत में सामाजिक सुधार करने की कोशिश की, ब्रह्म समाज की स्थापना की, आत्मीय सभा की स्थापना की, कई सारे लोगों को प्रेरित करने के लिए पत्र पत्रिकाएं निकाली, ये सब काम इसलिए किए। इन चिंतकों ने स्पष्ट किया कि चाहे किसी भी परम सत्ता ने सृष्टि का निर्माण किया हो, लेकिन अब इस सृष्टि को चलाने के लिए मानव उत्तरदायी है। ये बात भी सही है। गाड़ी, आपने कोई गाड़ी खरीदी, किसी भी कंपनी से आपने गाड़ी खरीदी, अब गाड़ी बनाने का काम कंपनी का था, लेकिन उस गाड़ी को कैसे चलाना है वो आपके ऊपर है। आप चाहें तो एक साल के अंदर उस गाड़ी को जो है पूरा के पूरा भंगार कर सकते हैं और उस पूरी गाड़ी को खटारा करके और उसको कबाड़ में बेच सकते हैं। और यदि आप चाहें तो उस गाड़ी को 20-25 साल तक भी आराम से चला सकते हैं, अगर सही मेंटेनेंस आप लोग रखें तो। तो ये मानव है अब इस सबको चलाने के लिए उत्तरदायी। हमें कैसा विश्व चाहिए? हमें एक शांतिपूर्ण विश्व चाहिए, एक जो है प्रगतिशील विश्व चाहिए, हमें एक आधुनिक विश्व चाहिए, एक मानवतावाद पर बल देने वाला, समता पर बल देने वाला, स्वतंत्रता की बात करने वाला जो है विश्व चाहिए। ये सब हमें तय करना है। ये कौन तय करेगा? ये हम तय करेंगे, ये भगवान नहीं तय करेगा। अगर मान लीजिए अमेरिका ने जापान पर बम फोड़ा और जापान में इतना विनाश हुआ, तो इसके लिए भगवान उत्तरदायी नहीं है, इसके लिए मानव ही उत्तरदायी है। इस विनाश के लिए, चाहे वो पहले विश्व युद्ध में हुआ हो, दूसरे विश्व युद्ध में हुआ हो, इस विनाश के लिए जिम्मेदार कौन है? मानव। इसके लिए आप भगवान को दोष नहीं ठहरा सकते, उसके लिए वो दोषी नहीं है। तो इनका ये मानना था कि इस दुनिया को चलाने के लिए इंसान ही उत्तरदायी है, तो हमें ये तय करना चाहिए कि हमें इस दुनिया को कैसे चलाना है।
तो इस तरह थोड़ा सा एक शॉर्ट में बता दूं आखिरी में, प्रबोधन का ये टॉपिक खत्म होने वाला है और हमारा अमेरिका की क्रांति अभी शुरू होने वाला है। हम अमेरिका की क्रांति पर अभी बात करेंगे, ठीक है। तो इस तरह प्रबोधन की विषय खास बात क्या है, इसके चिंतकों ने ज्ञान को विज्ञान से जोड़ा। नोट कर सकते हो शॉर्ट में चाहो तो। ज्ञान को विज्ञान से जोड़ने का नाम प्रबोधन, प्रयोग और परीक्षण पर बल देने का नाम प्रबोधन, कारणों की पहचान करने पर बल देने का नाम प्रबोधन, वैज्ञानिक सिद्धांत और यंत्र की खोज को बढ़ावा देने का नाम प्रबोधन। इन्होंने विज्ञान को बढ़ावा दिया, इन्होंने विज्ञान की बात की और इसीलिए आगे आप देखोगे कि मशीनीकरण की स्थिति आई। ये जो औद्योगिक क्रांति है ना, ये कभी आई नहीं पाती। हर एक चीज के तार जुड़े हैं। प्रबोधन आया तो विज्ञान की बात हुई, मशीनीकरण की बात हुई, नई नई खोजों की बात हुई, तो औद्योगिक क्रांति आई। नहीं तो औद्योगिक क्रांति कभी आई नहीं पाती। और भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि हुई, इसलिए समाज में विषमता बढ़ी। दूसरी तरफ प्रबोधन के चिंतकों ने मानवतावाद, प्रकृति पर बल देते हुए मानवीय स्वतंत्रता, समानता की अवधारणा, इनको प्रस्तुत किया। इसीलिए मानवीय मूल्यों की स्थापना के लिए प्रयास किया गया। और इस दृष्टि से आप देखोगे प्रबोधकालीन चिंतन भौतिकता में वृद्धि के साथ साथ मानवीय मूल्यों में रक्षा की बात करता है। तो आपको अभी तक के मेरे इस पूरे मामले में समझ में आ गया होगा प्रबोधन क्या होता है और प्रबोधन की विशेषताएं क्या होती है। अब यहां हम विचारक की बात करें तो सिर्फ तीन विचारक मैं आपको बताऊंगा। इन्होंने प्रकृति पर बल दिया और दूसरा मानव अधिकार, मानव स्वतंत्रता और समानता की बात की। देखो दुनिया में असमानता जो शब्द आप सुनते हो ना, असमानता कितने तरह की होती है जानते हैं? असमानता दो तरह की होती है। दो तरह की कैसे? एक तो प्राकृतिक असमानता जिसमें हम कुछ नहीं कर सकते, कोई व्यक्ति काला पैदा होता है, कोई व्यक्ति गोरा पैदा होता है, कोई गेहुआ रंग लेके पैदा होता है, ठीक है, कोई व्यक्ति छोटा होता है, कोई लंबे कद का होता है, कोई, ठीक, अलग अलग प्रकार के होते हैं। तो जैविक संरचना, रंग, कद, ये सब हमारे हाथ में नहीं है। और अगर दो व्यक्ति इन कारणों से अलग अलग हैं कि एक काला है और एक गोरा है, तो ये प्राकृतिक असमानता है, ठीक है। दूसरी असमानता है सामाजिक, जैसे धनी और निर्धन, कोई गरीब है कोई अमीर है, ये हमारे द्वारा किया गया है। नस्ल भेद, जाति, धर्म भेद, लैंगिक असमानता, तो ये सब कुछ ये हमारे द्वारा बनाई गई है। जैसे रूसो, रूसो जो एक चिंतक है वो इस मानव निर्मित असमानता पर चोट करता है कि ये जो असमानता है ना, ये हमारे द्वारा दी गई है और इसको हम समाप्त कर सकते हैं। अगर दुनिया में अमीरी गरीबी की खाई है, अगर दुनिया में कुछ लोग गरीब हैं जिनके पास में दो जून की रोटी खाने का भी जो है पैसा जुगाड़ करने का नहीं है, तो ये हमारी वजह से, ये हमने किया है। तो ये चिंतक जो है बड़े महत्वपूर्ण है। इसमें सबसे पहले मैं आपको सिर्फ तीन चिंतक बताऊंगा और बड़ी जल्दी से, ठीक है। मात्र दस मिनट में ये पूरा टॉपिक हो जाएगा, तीनों चिंतक हो जाएंगे, क्योंकि बस आपको बताना जरूरी है, आपको पता होना चाहिए। इनके विचार ही आगे आने वाली क्रांतियों के लिए प्रेरणा बने हैं। रूसो, मॉन्टेस्क्यू, वोल्टेयर, इनके ही विचारों में आप देखोगे कि जो अमेरिका की क्रांति, फ्रांस की क्रांति ना, उनके बीज यहीं छिपे हुए हैं। फिर हम अमेरिका की क्रांति, जो आज का मेन टॉपिक है वो है अमेरिका की क्रांति, वहां हम लोग चलेंगे। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट, देखो रूसो राज्य की जो उत्पत्ति है कैसे हुई, इसका ये मानना है कि राज्य की उत्पत्ति हुई है मानव में असुरक्षा की भावना से। क्यों? देखो, मानव के पास में, किसी के पास धन संपत्ति है, किसी के पास क्या है, किसी के पास क्या है, तो जो असुरक्षा की भावना है ना इंसान में, उसी असुरक्षा की भावना की वजह से राज्य जैसी चीज की उत्पत्ति हुई। मानव सुरक्षा के लिए बहुत ज्यादा चिंतित रहता है और इसीलिए उसने अपने अधिकार राज्य को सौंप दिए। जैसे आप देखो कि पुलिस, पुलिस का क्या कॉन्सेप्ट है, पुलिस आपके लिए है तो क्यों है, पुलिस क्या करती है? पुलिस कानून व्यवस्था को बनाए रखती है और आपके इलाके में शांति सुनिश्चित करती है, किसी भी तरह की गड़बड़, किसी भी तरह के अपराध को वो रोकती है। तो दरअसल आपकी सुरक्षा के लिए ही तो पुलिस है, बदले में हमने पुलिस को कई सारे अधिकार दिए हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि मानव में जो असुरक्षा का भावना है, रूसो मानता है कि इसी असुरक्षा की भावना की वजह से राज्य की उत्पत्ति हुई है और राज्य को सारे अधिकार मानव ने अपने सौंपे हैं। अब जरा रूसो के विचार को समझने की कोशिश करो। रूसो प्रबोधन कालीन एक प्रमुख विचारक है जो मानव की स्वतंत्रता पर, समानता पर और बंधुत्व पर बल देता है। उसने एक बात बहुत अच्छी बोली। रूसो का ये मानना था कि मानव जो है ना वो स्वतंत्र पैदा हुआ है, कोई मानव गुलाम पैदा नहीं होता है, हर मानव अपने आप में स्वतंत्र है, किंतु जंजीरों से जकड़ा हुआ। वस्तुतः प्रकृति की तरह मानव भी स्वतंत्र है, किंतु भौतिक विकास के साथ उस पर कई सारे नियंत्रण आरोपित किए गए हैं और धीरे-धीरे हमने मानव की स्वतंत्रता को कम किया है, है ना। जैसे जानवर होते हैं ना, जानवर जन्म से स्वतंत्र होते हैं और हमेशा स्वतंत्र रहते हैं। उन्हें जब जहां जाना होता है चले जाते हैं, जहां सोना होता है सो जाते हैं, जहां खाना होता है खा लेते हैं, जो खाना होता है खा लेते हैं। वैसे ही मानव भी स्वतंत्र है, लेकिन हर प्रकार से नियमों से बंधा हुआ है और यही चीज मानव की स्वतंत्रता को कम करती है। तो इसका ये मानना था कि मानव की स्वतंत्रता के लिए जरूरी है कि मानव प्रकृति की तरफ लौटे। अगर मानव प्रकृति की तरफ लौटेगा तो वो फिर से स्वतंत्र हो जाएगा।
यह एक बहुत अच्छी बात रूसो ने ये कही कि प्रकृति की संपदा पर सबका अधिकार है। अच्छा एक बात बताओ, क्या प्रकृति ने अपनी संपदा पर किसी व्यक्ति विशेष को कोई विशेष अधिकार दिया है कि ये पानी जो है सिर्फ इस वर्ग का होगा या इस जंगल इस व्यक्ति का होगा, ये पेड़ ये से आम होंगे गिरेंगे तो ये आम सिर्फ ये व्यक्ति खाएगा? प्रकृति की नजर में सब बराबर है। प्रकृति ने सारे जितने भी अधिकार हैं, जो भी चीजें, जो संसाधन है, वो सारे मानव को दिए हैं, वो किसी को मना नहीं करती। अगर नदी से पानी बह रहा है और अगर वो कोई व्यक्ति पानी पीने जाएगा तो प्रकृति मना नहीं करेगी, कोई भी पानी पी सकता है उस नदी से। तो प्रकृति ने किसी एक को संपत्ति की जो है का अधिकार नहीं दिया है, तो इसीलिए ये मानता है कि निजी संपत्ति की अवधारणा नहीं होती। रूसो का देखो, ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, आप समाजवाद को समझना चाहते हैं, समाजवाद की विचारधारा यहीं से निकलती है, रूसो के विचार से। रूसो का मानना है कि हर एक चीज पर सबका बराबर अधिकार होना चाहिए, कोई भी निजी संपत्ति नहीं होनी चाहिए। और यहीं से आप समाजवाद को देखोगे, समाजवाद भी तो यही कहता है। तो ये कहता है कि प्रकृति निजी संपत्ति की अवधारणा का खंडन करती है, तो मानव में भी प्रकृति की तरफ लौटने का मतलब यही है कि उसको भी समता को स्थापित करने की कोशिश करनी चाहिए और सारे संसाधनों को सब में बराबर बराबर बांट देना चाहिए। Is that clear? इसने असमानता पर चोट की। सबसे बड़ी बात देखो, धनी और निर्धन, ये असमानता रूसो को लगता है कि मनुष्य ने बनाई है, प्रकृति ने नहीं बनाई। धर्म, जाति, नस्ल भेद, इन सबको समाप्त करने की ये बात करता है और मानवीय समता की बात करता है। इसी में आप देखोगे समाजवाद के जो बीज हैं, समाजवाद के बीज आपको रूसो के चिंतन में, रूसो के इन बातों में दिखाई देंगे। मतलब कहीं ना कहीं समाजवादी विचारधारा रूसो के ही चिंतन से निकली है। अगला भी इस तरह हम कह सकते हैं कि रूसो के चिंतन में समाजवाद और प्रजातंत्र के बीज दिखाई पड़ते हैं। इसने कहीं भी निरंकुश शासन या निरंकुशता स्थापित करने की बात नहीं की है। ये मानव अधिकारों का समर्थक था और मानव अधिकारों की बात करता है। अगला नाम बड़ा महत्वपूर्ण है जो मैं आपको बता रहा था, मॉन्टेस्क्यू। भाई एक चीज जो मैंने आपसे कहा जिसके लिए आपको याद रखना है इस व्यक्ति का नाम, और वो है शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत। शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत, ठीक है। मॉन्टेस्क्यू ने ही सबसे पहले ये आप पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो? सेपरेशन ऑफ पावर अमेरिका में बहुत है, स्ट्रिक्ट रूप से फॉलो किया जाता है। वहाँ विधायिका का काम विधायिका करेगी, कार्यपालिका का कार्यपालिका करेगी और न्यायपालिका का न्यायपालिका करेगी। तीनों में से कोई भी एक दूसरे के इलाके में एंटर नहीं करेंगे, एक दूसरे के कार्य क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तो ये सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट इसी महा जो है पुरुष का है। ये प्रबोधन कालिक एक प्रमुख विचारक है मॉन्टेस्क्यू साहब। इन्होंने शक्ति के पृथक्करण सिद्धांत पर बल दिया। क्यों दिया? दरअसल इनका ये मानना था कि अगर एक व्यक्ति के हाथ में सारी चीजें होंगी तो वो निरंकुश हो जाएगा। आप एक व्यक्ति को सारी चीजें नहीं सौंप सकते, समझ रहे हैं? अगर एक व्यक्ति के हाथों में शासन की सारी शक्तियाँ होंगी तो निरंकुशता पैदा होगी और स्वतंत्रता बाधित होंगी। इसके लिए आपको ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। आप जरा भारत में राजतंत्र देख लो। Once upon a time there was a king, ऐसे बहुत सारे राजा थे हमारे यहाँ पर। तो राजा आप जब देखते हो तो राजा के हाथ में आपको पता है सारी शक्तियाँ राजा के पास होती थी। राजा निरंकुश होता था, केंद्रीकृत शासन हुआ करता था। हर एक चीज राजा तय कर रहा है, कानून राजा बना रहा है, कानून को लागू भी राजा कर रहा है, और सबसे बड़ा जज, सबसे बड़ा न्यायाधीश भी राजा है। किसको क्या सजा देनी है, किसको क्या दंड देना है, किसको जो है निर्दोष साहब बोलना है, वो सब राजा के हाथ में। तो बहुत ज्यादा शक्तियाँ राजा के हाथ में थी कि नहीं थी? तो इसीलिए राजा मनमानी करते थे। अगर राजा जनता के पैसे को अपने ऐशो आराम में उड़ा रहा है तो क्या कोई क्वेश्चन पूछ सकता था? अगर राजा अपने बेटे को अगला राजा बना दे, बिना भले वो लड़का एकदम मूर्ख हो, उसमें अकल नाम की चीज भी नहीं हो, वो बिल्कुल भी अयोग्य हो, तो भी वो राजा अपने बेटे को राजा बना दे तो कोई कुछ कह सकता था? ये भी आपको पता है, धृतराष्ट्र ये बात जानते थे कि उनके पुत्र से ज्यादा योग्य जो है उनके भाई के बच्चे हैं, लेकिन पुत्र मोह, वो अपने बेटे को राजा बनते हुए देखना चाहते हैं, जबकि पूरी दुनिया जानती है कि पांडवों में उनसे ज्यादा योग्यता थी, लेकिन वो अपने बेटे को और कोई कुछ कह नहीं सकता, कुछ नहीं कह सकता कोई भी। तो राजा के हाथ में जब सारी शक्तियाँ होती थी ना, तो इस तरह की निरंकुशता होती थी और मानव की स्वतंत्रता बाधित होती थी। जनता त्राहिमाम त्राहिमाम। कभी-कभी ऐसा होता था कि कोई राजा अच्छा आ जाए, बहुत कम है ऐसे उदाहरण कि कोई दयालु राजा आ जाए, प्रजावत्सल राजा आ जाए, जो जनता के बारे में सोचे, जनता के भले के लिए जिए, ऐसे राजा बहुत कम है इतिहास में। तो इसीलिए मॉन्टेस्क्यू ने कहा कि शक्तियों को बांट दो, और इस व्यक्ति की बात को अमेरिका ने बहुत सीरियस लिया। अमेरिका का संविधान जब बना जब अमेरिका का संविधान बना तो आपको पता है कि वहाँ पर शक्तियों का पृथक्करण दिखाई देता है। अमेरिका ने बहुत बुद्धिमानी से काम लिया और उसने कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका को पूरी तरह अलग कर दिया ताकि कभी भी कोई भी एक वर्ग या सरकार का कोई एक अंग मनमानी नहीं कर सके। अतः मानवीय स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका की शक्तियाँ अलग-अलग हाथों में होनी चाहिए। ये व्यक्ति आपको जो मैं बता रहा हूँ ना, ये दुनिया के कई सारे संविधानों की का आधार है। मॉन्टेस्क्यू का यह चिंतन फ्रांस की क्रांति में प्रेरणा बना, जहाँ निरंकुश शासन के खिलाफ क्रांति हुई। अमेरिका के स्वतंत्रता के बाद अमेरिका के संविधान में इनके विचारों को देखा जा सकता है, जहाँ शक्ति का पृथक्करण सिद्धांत लागू किया गया। तो मॉन्टेस्क्यू वहाँ भी आपको मिल जाएँगे। अगला नाम है वॉल्टेयर, बस ये आखिरी है। वॉल्टेयर तीसरे और आखिरी विचारक है। तो इन्होंने तर्क पर बल दिया और मानव के अधिकार और स्वतंत्रता पर बल दिया। इन्होंने ये कहा, हर बड़ी चीज को बदल डालो जो मानव का शोषण करने वाली है, जो आपके अधिकारों को सीमित करती है, जो आपका शोषण करती है ना, उस हर एक चीज को बदल डालो। कार्ल मार्क्स तो बाद में आया, कार्ल मार्क्स से बहुत पहले ही वॉल्टेयर ने यह बात बोल दी थी कि अगर कोई चीज तुम्हारे साथ गलत कर रही है, अन्याय कर रही है, बदल दो, चेंज करो। तो ये मानव का शोषण करने वाली, मानव अधिकारों को सीमित करने वाली संस्थाओं को बदलने की बात करते थे। तो जहाँ चर्च जो है बहुत ज्यादा शक्तिशाली हो गया था, लोगों के अधिकारों में कमी हो गई थी, कटौती हो गई थी, तो चर्च को ही बदल दिया, चर्च के ही अधिकारों में कटौती कर दी गई। तो ये धार्मिक कर्मकांड पर प्रश्न चिन्ह लगा रहा था और चर्च व्यवस्था के दोषों को उजागर इसने किया। फ्रांस की क्रांति में भी आपको वॉल्टेयर के विचारों की भूमिका देखी जा सकती है। तो ये था प्रबोधन काल। आप समझ गए प्रबोधन काल क्या था, इसका अर्थ, इसकी विशेषताएँ और इसके कुछ विचारक। तीन विचारक मैंने आपको बताए, पहला रूसो, दूसरा मॉन्टेस्क्यू और तीसरा वॉल्टेयर। मतलब वॉल्टेयर थोड़ा क्रांतिकारी किस्म का इंसान है। तीनों की अपनी अपनी विशेषता है। रूसो समाजवादी बात करता है, तो मॉन्टेस्क्यू जो है शक्तियों को बांटने की बात करता है, और वॉल्टेयर जो है क्रांति की बात करता है। तो प्रबोधन का महत्व क्या है? बस आपसे मेंस में क्वेश्चन ऐसा आएगा, प्रबोधन काल का महत्व क्या था, कैसे दुनिया को इसने प्रभावित किया। पहली चीज तो ये जो आज का विश्व आप देख रहे हो ना, आधुनिक विश्व, आधुनिक विश्व के निर्माण का आधार इसने तैयार किया। आज जो दुनिया में विज्ञान की बात हो रही है, आज जो दुनिया में तर्क की बात होती है, साइंस की बात होती है, ये सब जो है प्रबोधन काल के वजह से हुआ है। फिर प्रबोधन कालीन तार्किक वैज्ञानिक चिंतन ने कई सारी वैज्ञानिक खोजों को संभव बनाया और औद्योगिक माँ जो है क्रांति इसी से निकली है। जब नई नई खोजें हुई तो उसके बाद फिर दुनिया में औद्योगिक क्रांति जैसी घटना हुई। फिर निरंकुश राजतंत्रों पर चोट की। जो लोग सारी शक्तियाँ अपने पास रख के जनता पर जुल्म ढा रहे थे, अत्याचार कर रहे थे, उनका शोषण कर रहे थे, उन सबको हटा दिया गया। फ्रांस की क्रांति, रूस की क्रांति, ये सब इसका एग्जाम्पल है। बड़ी बड़ी राजतांत्रिक शक्तियों को जनता ने घुटने पर जो है टेक बिठाने पे मजबूर कर दिया। मानव अधिकारों को बनाए रखने वाली उदारवादी सरकार और लोकतांत्रिक सरकार के गठन को प्रोत्साहन दिया। ठीक है, तो प्रबोधन का ये महत्व है। इसने मानवीय स्वतंत्रता और समानता के बात की विचारों का प्रसार किया और अमेरिका और फ्रांस की क्रांति का मार्ग तैयार किया और मुक्त व्यापार की अवधारणा को लोकप्रिय बनाया। ये प्रबोधन की ही then है कि दुनिया मुक्त व्यापार, आज अब डब्ल्यूटीओ जैसी संस्थाएँ हमारे यहाँ मुक्त व्यापार होता है, आज हमारे यहाँ पर बड़ी बड़ी क्रांतियों के उदाहरण हैं, वो सब इसी की वजह से। तो ये हो गया प्रबोधन का महत्व। अब चलते हैं आगे, बस मशीनीकरण को बढ़ावा मिला और ये सब मैं आपको बता चुका हूं। इससे मानव के भौतिक जीवन में वृद्धि हुई, मानवीय संस्कृति में लेकिन गिरावट भी आई। निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि प्रबोधन कालीन चिंतन ने मानव को अपने अधिकारों के प्रति सचेत किया और इनकी प्राप्ति के लिए कई देशों में राजनीतिक और सामाजिक क्रांतियाँ हुई। तो ये आखिर में कंक्लूजन है, ये निष्कर्ष है। चलिए, तो प्रबोधन से तो कोई दिक्कत नहीं किसी को। प्रबोधन का हमारे इस दुनिया में, वर्तमान दुनिया में क्या योगदान है, क्या महत्व है, बस ये समझने की जरूरत है। कोई व्यक्ति जो कुछ नहीं कर रहा, जरा समझो इस बात को, थोड़ा सा मेरी बात ध्यान से सुनना। एक व्यक्ति है जो कुछ नहीं करता है, दिन भर सोया रहता है, उसको जीवन से कोई खास उम्मीदें नहीं है, ठीक है, बस खाता है, सोता है, टाइम पास कर रहा है और जिए जा रहा है, कोई उद्देश्य नहीं। कोई उस व्यक्ति को नींद से जगाए, नींद से जगाए मतलब उसको बताए कि भाई तेरे जीवन का उद्देश्य क्या है, तुझे क्या करना चाहिए और तू क्या कर रहा है, तुझे कुछ अच्छा काम करना चाहिए, उसे सब समझा दे और उसके बाद वो व्यक्ति बहुत ज्यादा तरक्की कर ले, उसकी बातों से वो प्रेरित हो जाए, तो जो उस व्यक्ति का महत्व है ना, उस व्यक्ति के जीवन में उसको जगाने में, वहां तक पहुँचाने में, वही काम है प्रबोधन का, हमारी दुनिया को यहाँ तक लाने में। कहा जाता है कि महाकवि कालिदास एक नंबर के मूर्ख थे और जब शादी हो गई तो पत्नी से इतना अनुराग था कि बस दिन भर पत्नी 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 किया करते थे, एक पल के लिए भी पत्नी को छोड़ते नहीं थे।
ठीक है, सॉरी तुलसीदास, तुलसीदास, कालिदास नहीं, तुलसीदास, महाकवि तुलसीदास। तो एक समय ऐसा आया कि पत्नी जो है मायके गई और उसके पीछे पीछे तुलसीदास भी जो है चले गए। अब तुलसीदास से रहा नहीं जा रहा पत्नी के बिना, तो वो उनके पीछे पीछे वो भी चले गए। तो पत्नी घर पहुँची से और पीछे पीछे तुलसीदास भी आ गए। तो तब पत्नी जो है ना बड़ी नाराज हुई कि तुम्हें इतना ज्यादा मोह है मेरे साथ, अगर मेरी जगह इतना ही तुमने ध्यान भगवान में लगाया होता तो तुम्हारा जीवन जो है सार्थक हो जाता। इसके बाद तुलसीदास का जीवन ही बदल गया। इसके बाद पत्नी से मोह जो है छूट गया और सारा जीवन जो है भगवान को समर्पित कर दिया, राम की आराधना को कर दिया। और फिर आपको पता ही है कि रामचरितमानस जैसा ग्रंथ भी उन्होंने लिखा। तो ये जो पूरी घटना है ना, ये बताती है प्रबोधन का महत्व। पत्नी ने क्या किया, यहाँ पर पत्नी ने प्रबोधन का काम किया, ठीक है। यहाँ पर पत्नी ने उनके जीवन में एक नई दिशा उनको दिखाई। अगर वो प्रबोधन नहीं करती, वो नहीं दिखाती, तो शायद तुलसीदास ऐसे ही रह जाते और ताउम्र पत्नी पत्नी करते करते ही मर जाते, ठीक है। तो ये था प्रबोधन। अब हम बात करते हैं अमेरिका की क्रांति। दुनिया में 18वीं सदी में जो एक बहुत महत्वपूर्ण घटना घटी है वो घटना है अमेरिका की क्रांति। तो अमेरिका की क्रांति में हमें क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या समझना है, वो देखते हैं। अमेरिका की क्रांति 1776 में हुई, तो क्यों हुई? कारण, अमेरिकी क्रांति के कारण यहाँ जो आपको दिखाई दे रहा है ये है कारण। दरअसल आपको पता है भारत की तरह अमेरिका भी ब्रिटेन का एक उपनिवेश था और ब्रिटेन जो है वहां पर अपनी मनमानी कर रहा था, वही अत्याचार शोषण वगैरह कर रहा था। तो एक समय के बाद अमेरिका के लोगों ने कहा बस अब और नहीं, बहुत हो गया। और उसके बाद आप देखते हैं रेस्ट इज हिस्ट्री कि अमेरिका के लोगों ने ब्रिटेन को वहां से भगाया और आज वो इस मुकाम तक आया। अमेरिका की क्रांति के क्या-क्या कारण हैं? पहला कारण स्वतंत्र चेतना का विकास। अमेरिका में जो स्वतंत्र चेतना का, जैसे रूसो, वॉल्टेयर, ऐसे लोग हैं ना, ऐसे लोगों का प्रबोधन काल का बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा। तो यहाँ के लोगों में स्वतंत्रता को लेकर बहुत ज्यादा, ठीक है, वो था कि हमें भी स्वतंत्र रहना है, हमें भी स्वतंत्र होना है, स्वतंत्र विचारों को प्राथमिकता देने लगे थे। दोषपूर्ण शासन व्यवस्था, जैसे भारत में ब्रिटेन कर रहा था ना शासन, वैसे अमेरिका में भी मनमानी करने लगा था, अपने हिसाब से चीजें चलाता था, ये भी एक कारण था। सप्तवर्षीय युद्ध, दरअसल 1756 से 1763 तक ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में एक युद्ध हुआ जिसको सप्तवर्षीय युद्ध कहते हैं, और सप्तवर्षीय इसलिए क्योंकि ये 7 साल तक चला।
सात साल तक अमेरिका और ब्रिटेन और फ्रांस, ब्रिटेन और फ्रांस आपस में लड़ते रहे। ये वही समय जब आप देखोगे भारत में भी वांडीवाश का युद्ध हुआ था, तीसरा कर्नाटक युद्ध का टाइम बता रहा हूं मैं आपको। तो सप्तवर्षीय युद्ध की वजह से भी अमेरिका की क्रांति हुई, ये भी एक कारण था। क्यों, कैसे, इसका कनेक्शन क्या है, अमेरिका की क्रांति से सप्तवर्षीय युद्ध का क्या कनेक्शन है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। फिर ब्रिटिश शासक की नीतियां, ब्रिटेन के जो शासक थे वो जिस प्रकार की नीतियां उन्होंने अपनाई वो भी अमेरिका की क्रांति का एक कारण माना जाता है। और बौद्धिकों की भूमिका, भाई बौद्धिकों की भूमिका तो हर क्रांति में मिलेगी। कुछ लोग होते हैं समाज में जो जागरूक होते हैं, सचेत होते हैं और दूसरों को भी लगातार जागरूक और सचेत करते रहते हैं। तो इनकी क्या भूमिका रही अमेरिका की क्रांति के कारण, एक एक करके समझने की कोशिश करते। पहले आप समझो कि स्थिति क्या थी, क्या था अमेरिका। दरअसल 1588 में, 16वीं शताब्दी में ब्रिटेन की नौसेना, जिसे आप शाही नौसेना कहते हैं, रॉयल ब्रिटिश नेवी, उसने स्पेनिश जो नौसेना है, स्पेन की नौसेना को पराजित किया और अमेरिका पर तब से ब्रिटेन का नियंत्रण हो गया। ठीक है, तब से फिर अमेरिका ब्रिटेन का उपनिवेश बन गया। जैसे भारत एक उपनिवेश था, अमेरिका भी उपनिवेश बन गया। तो अमेरिका जो है वो क्या हो गया, अमेरिका हो गया उपनिवेश मतलब गुलाम, और ब्रिटेन जो है वो हो गया मातृ देश जो उस पर राज कर रहा था। हमारे यहाँ भी वही स्थिति है, ब्रिटेन हमारे यहाँ मातृ देश था और हम जो है ब्रिटेन के उपनिवेश थे। तो ब्रिटेन यहाँ कानून बनाता था, मातृ देश का काम ही यही होता है कि वो अपने उपनिवेश के लिए कानून बनाता है और उसके द्वारा बनाए गए कानून उपनिवेश में लागू होते हैं। तो ये काम यहाँ भी हो रहा था। तो अमेरिका में ब्रिटिश एक उपनिवेशिक शक्ति के रूप में शुरू हो गया। तो कारण क्या है अमेरिका की क्रांति के कारण? नंबर एक, सबसे पहला कारण है दोषपूर्ण शासन। कैसे शासन चल रहा था देखो, दरअसल जैसे भारत में आप एक गवर्नर जनरल पढ़ते हो ना, वैसे ही ब्रिटेन का एक गवर्नर अमेरिका में भी शासन चलाता था। जैसे भारत में हम पढ़ते हैं गवर्नर जनरल, तो वैसे ही ब्रिटेन का एक गवर्नर अमेरिका में भी शासन चलाता था। तो वो गवर्नर अपनी एक काउंसिल की सहायता से, उसकी एक काउंसिल थी जो उसके द्वारा ही गठित की जाती थी, उसके ही द्वारा चयनित की जाती थी, मनोनीत की जाती थी। तो अपनी काउंसिल की सहायता से गवर्नर कानून बनाता था। अमेरिका के लोगों से निर्मित एक स्थानीय परिषद थी, वहां अमेरिका के लोगों को एंट्री नहीं थी। एक स्थानीय परिषद थी जहां पर अमेरिका के लोगों की भागीदारी थी, इसे कर लगाने का, कानून बनाने का अधिकार था, लेकिन ये सब भी गवर्नर की इच्छा पर निर्भर होता था।
ये सब भी गवर्नर तय करता था। मतलब कुल मिला के अमेरिका में गवर्नर का शासन था और वो मनमानी करता था। डिटेल में समझेंगे अभी। अगला कारण जो है वो है सप्तवर्षीय युद्ध। मैंने आपको बताया इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में युद्ध हुआ था 1756 से तिरसठ के बीच, सात साल तक। आपको मैंने अभी कहा ना कि 1760 में आप पढ़ते होंगे भारत में एक युद्ध, वांडीवाश का युद्ध, याद है कि नहीं है? चलो बताओ, वांडीवाश का युद्ध पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? 1760 में भारत में ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में वांडीवाश का युद्ध हुआ और जिसके बाद भारत में ब्रिटेन ने फ्रांस को पराजित करके ब्रिटेन का भारत में साम्राज्य स्थापित करने का रास्ता साफ कर लिया और फ्रांस का बोरिया बिस्तर बंद किया। तो ऐसे ही जो ये युद्ध है ये उसी युद्ध की बात है। सात साल का ये युद्ध हुआ था और इस युद्ध में कौन हारा? इस युद्ध में फ्रांस पराजित हुआ। सप्तवर्षीय युद्ध में फ्रांस की पराजय हुई और ब्रिटेन जीत गया। इसका परिणाम यह हुआ कि इंग्लैंड के ऊपर वित्तीय बोझ बढ़ा। जब युद्ध होता है तो पैसे से होता है ना, तो इंग्लैंड का खजाना खाली हो गया। सात साल तक बहुत बड़ी बात होती है युद्ध करना, सात साल में तो देश पूरा खोखला हो जाता है युद्ध के कारण। तो युद्ध के बाद में ब्रिटेन की हालत, जीत तो गया ब्रिटेन, जीत गया, लेकिन जीतने के बाद भी इसकी हालत खराब हो गई क्योंकि इसके ऊपर वित्तीय बोझ बढ़ गया। और जब इसको पैसे की जरूरत थी तो इसने अमेरिका पर नए नए टैक्स लगा दिए। हमारे भी यही हुआ, ब्रिटेन को भारत के दूसरे इलाके जीतने थे और दूसरे इलाके भारत से बाहर भी जीतने थे, तो भारत के लोगों से बहुत ज्यादा टैक्स वसूला गया। भारत में किसानों से मनमाना मालगुजारी या लगान वसूला गया। और आपको पता है कि भारत के किसानों की हालत खराब क्यों हुई? भारत के किसानों की हालत ब्रिटेन के लालच की वजह से हुई। तो वैसे ही उन्होंने क्या किया कि जब उनको पैसे की जरूरत थी तो उन्हें लगा कि अमेरिका सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है, जितने अंडे चाहेंगे दे देगी। आ रहा है समझ में? तो अमेरिका के ऊपर दुनिया भर के टैक्स लगा दी और इससे असंतोष जो है वो बढ़ा और अमेरिका के लोगों ने विरोध किया। मनमाना टैक्स कोई भी देश सहन थोड़े ना करता है। अमेरिका के लोगों ने इस बात का विरोध किया कि युद्ध तुमने लड़ा, तुम्हारे देश की हालत खराब है तो क्या हमसे भरपाई करोगे, हमने क्या बिगाड़ा, हम क्यों दें टैक्स ज्यादा। तो ये एक कारण था। तो सप्तवर्षीय युद्ध की वजह से भी अमेरिका की क्रांति हुई, एक कारण यह भी था। फिर कुछ कानून, ब्रिटेन अमेरिका में मनमाने कानून बना रहा था और वो कानून भी इस क्रांति के कारण थे। डिटेल में भी समझेंगे। एक तो नौ परिवहन कानून बनाया, औद्योगिक कानून बनाया, व्यापारिक कानून बनाया। तीनों कानून मैं आपको बताऊँगा। इन कानूनों की वजह से अमेरिका के लोगों के स्वयं के जो आर्थिक हित है, अपने स्वयं के आर्थिक हित बाधित हुए और अमेरिका के लोगों ने क्रांति करना ही अच्छा समझा, क्योंकि ब्रिटेन लगातार शिकंजा कसता जा रहा था। उसने सारे प्रतिबंध लगा दिए अमेरिका, कोई भी नाव ब्रिटेन को छोड़ के अमेरिका के साथ व्यापार नहीं कर सकती, अमेरिका ब्रिटेन को छोड़ के किसी के साथ व्यापार नहीं कर सकता, ऐसे कुछ नियम बना दिए गए। इससे अमेरिका के लोग और भड़क गए और ये भी एक कारण है अमेरिका की क्रांति का। तो हम एक एक करके समझें, सारे कारणों को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहला कारण है अमेरिका की क्रांति का वहाँ के लोगों में मौजूद स्वतंत्रता की चेतना। जैसे जब भारत में कुछ लोग जागरूक हुए ना, तो उन्होंने ब्रिटेन के खिलाफ, इंग्लैंड के शासन के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया और धीरे धीरे लोगों को जागरूक करने लगे और फिर खड़ा हो गया भारत का स्वतंत्रता संघर्ष का इतना बड़ा आंदोलन। वैसे ही कुछ बुद्धिजीवी अमेरिका में भी आए। हम बात करते हैं ना दादा भाई नौरोजी की, सुरेंद्रनाथ बनर्जी की, फिरोज शाह मेहता की, गोपाल कृष्ण गोखले की, आर सी दत्त की, एम जी रानाडे की। ये वो लोग थे जिन्होंने सबसे पहले ब्रिटेन का विरोध करना शुरू किया। धीरे धीरे आप देखिए कि भारत में इतना बड़ा आंदोलन हमें दिखाई देता है। तो अमेरिका के समाज में कई सारे लोगों में स्वतंत्र चेतना मौजूद थी। उसका कारण यह है कि कई सारे लोग जो अमेरिका में आके बसे थे वो यूरोप से आए थे। यूरोप से अमेरिका में आके बसे कई सारे लोग जो यूरोप के प्रगतिशील विचारों से परिचित थे, प्रबोधन काल से, प्रबोधन से, समझ में आ रहा है, प्रबोधन से, प्रबोधन काल से बहुत अच्छे से परिचित थे। जब वो आए तो वही चीज, जैसे आप सोचिए कि शहर से कोई व्यक्ति गाँव जाए, शहर से अगर कोई व्यक्ति गाँव जाए और गाँव में वो नियम घर में जो चलते हैं कि महिलाएँ पर्दा करेंगी, पर्दा जो है हर महिला को, घर की हर महिला को जो घूंघट निकालना होगा, तो जो व्यक्ति शहर में रह के आया है वो तो विरोध करेगा ना कि मेरी पत्नी घूंघट नहीं निकालेगी, क्योंकि उसने देखा है कि शहर में महिलाएँ घूंघट नहीं निकालती, पर्दा नहीं करती, तो उस बात का विरोध करेगा। शहर में वो देख के गया है कि नाबालिगों की शादी नहीं होती, गाँव में छोटे बच्चों की शादी होगी तो वो विरोध करेगा। तो एक व्यक्ति जो किसी प्रगतिशील विचार से परिचित है वो अपने सामने ऐसी गलत चीजें नहीं होने देता। तो अमेरिका में खास बात यह कि कई सारे लोग यूरोप से आके बसे थे, तो वो वहाँ प्रबोधन काल से, वहाँ के विचारकों से, चिंतकों से, उन सारी चीजों से परिचित थे। तो उन्होंने यहाँ आके क्या किया, यहाँ आके उसका विरोध किया।
ठीक है, अमेरिकी क्रांति का भारत के साथ क्या संबंध है वो आखिरी में बताऊंगा कि इसका भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। जब आप पूरी अमेरिका की क्रांति समझ जाएंगे ना, इसके कारण, इसका पूरा विश्लेषण, तब मैं आपको बताऊंगा कि भारत पर और दुनिया पर इसका क्या प्रभाव पड़ा। प्रभाव हमारे ऊपर भी पड़ा और बहुत पड़ा है। ठीक है, हमारे यहाँ भी कई लोग अमेरिका की क्रांति से प्रेरित हुए हैं, करेंगे उस पर हम लोग बात। तो यूरोप में प्रगतिशील चिंतन से वो परिचित थे, जहां उन्होंने स्वतंत्रता पूर्वक काम किया था। दरअसल शुरुआत में इंग्लैंड जो है इन पर कठोर नियंत्रण स्थापित नहीं कर पाया। तो शुरू में तो इंग्लैंड ने इन पर कठोर नियंत्रण स्थापित नहीं किया, लेकिन बाद में जब इंग्लैंड जो है उसने संसद और राजतंत्र के बीच में संघर्ष होने लगा वहां पर, तो फिर उन्होंने जब 1688 में इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति हुई तो फिर इंग्लैंड ने हस्तक्षेप करना शुरू किया और अमेरिका के लोगों पर कठोर नियम लागू कर दी, कठोर नीतियां लागू की। इसका अमेरिका के लोगों ने विरोध किया। मतलब अगर आप रस्सी को बहुत ज्यादा गले में से खींच दोगे ना तो फिर वो गला ही घोट देगी। तो इनकी इन कठोर नीतियों की वजह से अमेरिका के लोगों की स्वतंत्र चेतना में बाधा हुई और इसकी वजह से धीरे धीरे क्रांति रातों रात नहीं होती है, बहुत समय तक कोई किसी का शोषण करता है, अत्याचार करता है, मनमानी करता है ना, तो एक दिन सब्र का बांध टूटता है और फिर वो व्यक्ति उसके खिलाफ जो है क्रांति कर देता है। जैसे कई सारे लोग अपने घर की महिलाओं को कुछ नहीं समझते, वो लगातार मनमानी करते हैं, अपने हिसाब से उनको चलाते हैं, उनकी जो है एक नहीं सुनते, धीरे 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 गुस्सा जो है बढ़ता जाता है। वो महिला अत्याचार सहन करती है, कई बार करते करते एक दिन ऐसा आता है कि वो उसके खिलाफ आवाज उठाई देती। कब तक सहन करेगी? तो क्रांति एक, एक दिन में नहीं होती। भारत में भी अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति अचानक नहीं हुई। सौ सालों में प्लासी के युद्ध से लेकर तो अठारह सौ सत्तावन तक अंग्रेजों ने भारत में जितने कानून नियम बनाए, जितनी नीतियां अपनाई, उससे समाज का हर वर्ग जो है उनसे दुखी था, गुस्से में था। किसान हो, मजदूर हो, जनजाति हो, शिल्पकार हो, दस्तकार हो, राजा महाराजे हो, हर कोई नाराज था। और इसीलिए लोगों ने फिर अठारह सौ सत्तावन में इतनी बड़ी क्रांति कर दी। हालांकि सफल नहीं हुई, पर क्रांति तो हुई, अमेरिका की सफल हो गई। तो एक कारण ये था। अगला, अमेरिका में जो ब्रिटेन शासन चला रहा था ना, वो भी गड़बड़ था। ब्रिटिश सरकार के द्वारा वहां नियुक्त किया जाता था एक गवर्नर। ये आप समझ सकते हो क्योंकि ये हमारे जैसा ही है। जैसे हमारे यहाँ पर एक गवर्नर जनरल होता था ना, वैसे ही ब्रिटेन अमेरिका में भी एक गवर्नर की नियुक्ति करता था जो वहां का शासन चलाता था। तो ये गवर्नर का शासन सर्वोच्च था और ये अपने खुद के चुने हुए लोगों के साथ में शासन चलाया करता था।
दूसरी तरफ अमेरिका के लोगों द्वारा निर्मित भी एक परिषद थी, इनकी खुद की भी एक स्थानीय परिषद थी जिसको कानून बनाने का अधिकार था, लेकिन गवर्नर के पास में सारी शक्तियां थी। अल्टीमेटली गवर्नर सारी चीजें तय करता था और मनमानी करता था। तो अमेरिका के लोगों को इसके शासन से शिकायतें थी, इसकी मनमानी से शिकायत थी कि ये मनमानी जो है खत्म होनी चाहिए, हम कुछ भी कहें तो ये मानता नहीं। तो अगला ये था कि दोषपूर्ण शासन व्यवस्था थी। तीसरा मैंने आपको सप्तवर्षीय युद्ध बताया। इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में जो सप्तवर्षीय युद्ध हुआ और उसमें जब इंग्लैंड जीत गया तो उसका जो खर्चा है वो बहुत बढ़ गया। तो अब सरकार को चाहिए था पैसा, ब्रिटेन की सरकार को पैसा चाहिए था और ये पैसा उन्होंने अमेरिका के लोगों से लेने का सोचा, क्यों ना इनसे ये पैसा वसूला जाए। तो उसने अमेरिका के लोगों पर नए नए टैक्स, मतलब जो टैक्स पहले थे ही नहीं, ऐसे नए नए कर लगा दिए। भारत में भी यही था, नमक कर लगा दिया। बताओ नमक पर कोई टैक्स हो सकता है? पर ब्रिटेन ने भारत में हर वो टैक्स लगाया जो लगाया जा सकता था। तो नमक पर टैक्स लगाने की वजह से भारत में कई लोग नाराज हुए और सविनय अवज्ञा आंदोलन जैसा आंदोलन हो गया। आ रहा है समझ में? तो नए नए टैक्स लगाए गए और इससे अमेरिका के उपनिवेश वासियों में बहुत असंतोष पैदा हुआ और उन्होंने इंग्लैंड की इस नीति का विरोध किया खुल के। फिर फ्रांस की पराजय से उसके नियंत्रित क्षेत्र कनाडा पर ब्रिटेन का नियंत्रण। एक और चीज थी जो मैं आपको बता दूं, यहाँ एक और बात आपको बता दूं, अमेरिका के ऊपर कौन है आप जानते हैं? अगर आप मैप में देखेंगे तो संयुक्त राज्य अमेरिका के ऊपर आता है कनाडा, है ना। कनाडा अमेरिका के ऊपर का देश है। तो कनाडा पर जो है फ्रांस का नियंत्रण था और अमेरिका पर ब्रिटेन का नियंत्रण था। तो अमेरिका के लोग डरे हुए थे, अमेरिका के लोग डरते थे कि कहीं फ्रांस आक्रमण करके हमारा इलाका भी नहीं जो है जीत ले, कनाडा की तरह हमारे इलाके को भी नहीं जीत ले। तो ये जो है डरते थे और इसलिए ब्रिटेन को सहन करते थे, मतलब एक बार मजबूरी में सहन करते थे। कई बार हम लोग मजबूरी में किसी को सहन करते हैं कि नहीं, ना चाहते हुए भी। वैसे ही अमेरिका के लोग ब्रिटेन को ना चाहते हुए भी सहन करते थे फ्रांस की वजह से। पर जब फ्रांस हार गया सप्तवर्षीय युद्ध में, तो कनाडा के ऊपर से ब्रिटेन का नियंत्रण आ गया, फ्रांस का नियंत्रण चला गया। और जो फ्रांस के आक्रमण का भय था, आए समझ में, फ्रांस के आक्रमण का जो डर था वो भी अमेरिका के लोगों का चला गया। और जब एक बार वो डर चला गया तो फिर वो अपनी सुरक्षा के लिए ब्रिटेन पर निर्भर नहीं थे, और ये भी एक कारण था ब्रिटेन के खिलाफ खड़े होने का। अगला कारण था कानून। जैसे अमेरिका में ब्रिटेन की सरकार ने कई सारे ऐसे कानून लागू किए जिससे ब्रिटेन के खिलाफ अमेरिका के लोगों में गुस्सा बढ़ा। और आप सुनेंगे तो आपको भी लगेगा कि वाकई में ये तो नाइंसाफी है, ये तो अन्याय है, और यहाँ ब्रिटेन के खिलाफ गुस्सा जायज है अमेरिका के लोगों का। कैसे कानून समझ रहे हैं? पहला, नो परिवहन कानून। इस कानून के तहत यह व्यवस्था थी कि ब्रिटेन और उसके उपनिवेशों के जहाज ही अमेरिका के बंदरगाह पर जा सकते हैं। बताइए, मतलब इस कानून के अनुसार अमेरिका के तट पर सिर्फ ब्रिटेन के जहाज जा सकते हैं या उसके किसी गुलाम देश के। कोई और देश जिसका ब्रिटेन से कोई लेना देना नहीं है, उसके जहाज अमेरिका के तट पर नहीं जा सकते। अब मुझे बताओ, इससे गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। अमेरिका के लोगों का गुस्सा स्वाभाविक है भाई। अमेरिका खुद तय करेगा ना कि किससे व्यापार करना है, नहीं करना है। आप दूसरे देशों के जहाज उनके तट तक जाने ही नहीं दे रहे, कानून ही ऐसा बना दिया। तो ये एक कारण था जिसकी वजह से अमेरिका के लोगों को गुस्सा आया। ये पहला कानून था। तो अमेरिका के बस्तियों के सारे आयात निर्यात पर ब्रिटेन के जहाजों के द्वारा कब्जा हो गया। तो ये नौ परिवहन कानून पहला वो कानून है जिसकी वजह से ब्रिटेन के लोगों के खिलाफ गुस्सा आया। दूसरा औद्योगिक कानून। इंग्लैंड ने एक और कानून बनाया। इस कानून के तहत अमेरिका में उन चीजों का उत्पादन नहीं हो सकता था जिनका उत्पादन इंग्लैंड खुद करता था। बताइए, समझ रहे हो मेरी बात? इस कानून के तहत जो वस्तुएं इंग्लैंड में पैदा हो रही हैं, जिनका उत्पादन इंग्लैंड में हो रहा है, उन वस्तुओं का उत्पादन अमेरिका नहीं कर सकता। यह भी कारण है गुस्से का। क्यों नहीं कर सकते? तुम कर रहे हो तो करो, हमें करने से मना कैसे कर सकते हो? तो ये कानून बना दिया गया कि अमेरिका में तांबे को गलाने पर रोक लगा दी गई, क्योंकि ये काम ब्रिटेन में भी होता था। उद्योग को बंद कर दिया गया, लोहा उद्योग को बंद कर दिया, ऊनी वस्त्र और टोपियों के निर्माण को प्रतिबंधित कर दिया गया। तो इनसे भी तो अमेरिका के लोगों का आर्थिक नुकसान होगा कि नहीं? इससे भी अमेरिका के लोगों का आर्थिक नुकसान हुआ और वो ब्रिटेन के खिलाफ भड़क गए। औद्योगिक ये जो क्रांति है अमेरिका की, उसका एक कारण ये कानून भी है। तीसरा कानून था व्यापारिक कानून। ये तो सबसे खराब कानून था। इस कानून के तहत ये कहा गया कि अमेरिका में उत्पादित कुछ वस्तुएं, मतलब कुछ वस्तुएं जैसे कपास, चावल, तंबाकू, ये सिर्फ ब्रिटेन को भेजा जाएगा, इंग्लैंड को भेजा जाएगा, आप किसी और देश को नहीं भेज सकते। समझ रहे हो मेरी बात? अमेरिका में जितना कपास होगा सारा ब्रिटेन को जाएगा, अमेरिका में जितना चावल होगा वो सिर्फ ब्रिटेन को भेजा जाएगा और तंबाकू भी ब्रिटेन को भेजा जाएगा।
ये क्या है? मतलब इस तरीके की चीजें अगर आप करते हैं तो कोई देश कब तक सहन करेगा? आप दूसरे देशों के साथ पूरी तरीके से व्यापार खत्म करना चाहते हैं हमारा, और सारा व्यापार आपके, आप जिस कीमत पर हमारा सामान ले हम दें और जिस तरीके से आप व्यापार करना चाहें हम करें। तो ये वो कारण था। इस कानून से अमेरिकियों को बहुत ज्यादा आर्थिक नुकसान हुआ और अन्य यूरोपीय देश इन वस्तुओं का अच्छा खासा मूल्य देने को जबकि तैयार थे। यूरोप के दूसरे देश अमेरिका को अच्छा खासा पैसा देने को तैयार थे, पर वो बेच नहीं सकता क्योंकि उसकी मजबूरी है सारा सामान इंग्लैंड को बेचना। तो ये भी एक कानून है जिसकी वजह से अमेरिका में क्रांति हुई। इस तरह ब्रिटेन के इन आर्थिक कानूनों ने ब्रिटिश हितों को सर्वोपरि रखा और अमेरिका के आर्थिक हितों को नष्ट कर दिया। इन्हीं वजह से अमेरिका के लोगों में गुस्सा आया और अमेरिका के लोगों में क्रांति हुई। समझ में आया अमेरिकी क्रांति का कारण ये भी? Is that clear और नॉट? आ गया समझ में? चलिए, तो ये कानून भी थे समय समय पर जो अमेरिका ने बनाए, वो भी कारण एक है अमेरिका की क्रांति का। फिर एक तो प्रबोधन काल मैंने आपको बताया, प्रबोधन काल मैंने अभी आपको बताया, और प्रबोधन काल पढ़ाते समय मैंने आपको ये बात समझाई कि प्रबोधन काल के बाद मुक्त व्यापार की बात होने लगी थी, मानवीय स्वतंत्रता। तो अमेरिका के लोगों की स्वतंत्रता का क्या हुआ? वो मर्जी से किसी के साथ व्यापार नहीं कर सकते, मुक्त व्यापार नहीं कर सकते। तो इस सबसे जो है प्रेरित होकर अमेरिका के लोग चाहते थे मुक्त व्यापार, और ब्रिटेन ने कर लिया पूरा कब्जा। पूरी तरीके से अमेरिका के व्यापार को ब्रिटेन ने कैप्चर कर लिया, उस पर कब्जा कर लिया। तो इन आर्थिक गतिविधियों के चलाए जाने के वो विरोधी थे, और इस तरह ब्रिटिश वणिकवाद और अमेरिकी पूंजीवाद की टकराहट हुई। एक तरफ अमेरिका का पूंजीवाद और दूसरी तरफ ब्रिटेन का वणिकवाद, इन दोनों की टक्कर की वजह से अमेरिकी पूंजीवाद की विजय हुई और आखिरकार अमेरिका की क्रांति हुई। फिर मैंने आपसे कहा बौद्धिकों की भूमिका, कई सारे ऐसे बौद्धिक थे जिन्होंने अमेरिका के समाज को जागरूक किया, उसमें चेतना फैलाई, जैसे James Otis, Thomas Paine, Benjamin Franklin. इन विचारकों ने और प्रबोधनकालीन चिंतन ने अमेरिका के समाज को जागृत किया, उन्हें शोषण के खिलाफ लड़ना सिखाया, शोषण के स्वरूप से परिचित कराया, शोषण से लड़ना सिखाया और अपने अधिकारों के लिए खड़ा होना सिखाया। क्या आप अपने अधिकारों के, जैसे मैंने आपको वोल्टेयर पढ़ाया था अभी, वोल्टेयर क्या कहता था? वोल्टेयर ये कहता था कि अगर कोई संस्था आपका शोषण करती है, आपके अधिकारों को सीमित करती है, बदल डालो।
तो अमेरिका के लोगों के दिमाग में ये चीज बैठ गई थी कि ब्रिटेन सुधरने वाला नहीं है, ब्रिटेन के शासन को ही बदल डालो, खत्म कर दो इसको। तो ये उस सबसे प्रेरित थे और अपने अधिकारों के प्रति लड़ना सीख चुके थे। तो इस तरह बौद्धिकों ने भी इस सब के खिलाफ अमेरिका के लोगों को एकजुट होने के लिए प्रेरित किया और अपने अधिकारों की मांग को लेकर वो खड़े हो गए। तो आप समझ गए होंगे फाइनली अमेरिका की क्रांति में किन किन चीजों का कारण रहा। ठीक है, वहां के दोषपूर्ण शासन का, वहां के जागरूक समाज का, बौद्धिकों की भूमिका का, सप्तवर्षीय युद्ध का, इंग्लैंड के द्वारा बनाए गए मनमाने कानून का, प्रबोधन काल का, प्रबोधनकालीन चिंतकों का, इन सब का योगदान है अमेरिका की क्रांति में। अब इसमें एक और कारण है अंग्रेजों के शासकों की नीतियां या ग्रेनविले की नीतियां। क्या हुआ, 1760 की बात है, ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर था उस समय जो ब्रिटेन के, उनका नाम था ग्रेनविले। तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री ग्रेनविले को वहां का जो सम्राट था जॉर्ज, ब्रिटेन के सम्राट ने ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर से कहा कि इधर आओ, क्या हो गया, क्या चल रहा है, देश में वित्तीय हालत खराब है, तुम इस देश को ऐसे कैसे चलाओगे, इस तरीके से तो तुम इस देश को बर्बाद कर दोगे, तो इस देश की आर्थिक स्थिति को सुधारने की कोशिश करो। तो ब्रिटेन के सम्राट ने यह कह दिया वहां के प्राइम मिनिस्टर को। तो ग्रेनविले ने क्या किया, उसने अमेरिका से ब्रिटेन को पर्याप्त आय नहीं हो रही इस बात को साबित कर दिया। जब ग्रेनविले ने अमेरिका से देखा कि पर्याप्त आय ब्रिटेन को नहीं हो रही, जितना पैसा हमें अमेरिका से मिलना चाहिए उतना हमें नहीं मिल रहा है, तो उसने क्या किया, उसने जो है पुराने टैक्स कानूनों का कठोरता से पालन करने पर बल दिया। अब कठोरता के साथ लोगों से टैक्स वसूलना शुरू कर दिया गया, तस्करी रोकने का प्रयास किया गया और स्टाम्प एक्ट और शुगर एक्ट जैसे कानूनों के माध्यम से अमेरिका के लोगों पर नए नए कर लगा दिए। दरअसल ब्रिटेन का जो प्राइम मिनिस्टर है ना, वो अमेरिका से ब्रिटेन की आय को बढ़ाना चाहता है और इसीलिए वो नए नए टैक्स लगा रहा है अमेरिका के लोगों पर। इस तरह विभिन्न तरह के लेन देन पर जो है टैक्स लगाया गया और फाइनली अमेरिका जो है वहां के लोगों में इतना गुस्सा भर गया कि वो इस सब के खिलाफ लड़े। चीनी के आयात पर कर लगा दिया गया। अमेरिका के लोगों ने इन करों का विरोध किया और फिर उन्होंने वो नारा दिया जो कि इतिहास में अमर हो गया। इसके बाद अमेरिका के लोगों ने नारा दिया, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, हम आपको अब कोई टैक्स नहीं देंगे। क्या आपकी संसद में हमारे कोई लोग हैं? जब आप हमें प्रतिनिधित्व नहीं दे सकते तो फिर हम आपको टैक्स क्यों दें?
तो ये नारा वहाँ पर दिया गया, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। अर्थात जिस ब्रिटिश संसद में कोई अमेरिका का प्रतिनिधि नहीं बैठता है, जब आपकी संसद में हमारा कोई व्यक्ति ही नहीं है, तो फिर हम आपको टैक्स क्यों दें, और आपको हम पर टैक्स लगाने का कोई अधिकार भी नहीं। आ गया समझ में? तो एक संवैधानिक प्रश्न खड़ा कर दिया गया और अमेरिका के लोगों ने ब्रिटेन की कर नीति का विरोध करना शुरू कर दिया। आखिरकार ये बोस्टन की टी पार्टी के साथ में स्वतंत्रता संग्राम के रूप में सामने आया। तो बस अमेरिका के लोग खड़े हो गए, अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया, क्रांति कर दी। बोस्टन की टी पार्टी कल बताऊँगा। अंततः अमेरिका के लोग सफल हुए और अमेरिका एक आजाद देश बना। ये कहीं ना कहीं समझने वाली बात थी, इंपॉर्टेंट। तो आपको ये session अच्छा लगे तो इसको लाइक करिएगा, ठीक है। अब ये session हम यहीं तक रखेंगे। कल मैं आपको अमेरिका की क्रांति में जो और चीजें हैं आपके जानने लायक वो बताऊँगा, और इसके आगे की चीजें हम लोग कल डिस्कस करेंगे ठीक 12 बजे। कल मतलब कल तो आपका लक्ष्मीकांत का session है, जो भी होगा हम देख लेंगे। तो फिर हम मिलेंगे, आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप session को लाइक करते हुए जाइएगा जाते जाते, और कमेंट करके फीडबैक जरूर देना, आपको ये session कैसा लगा, क्या ये आपके लिए सहायक है, हेल्पफुल है या नहीं है। तो हम लोग कमेंट में जो है फीडबैक देना ना भूलें। और क्लास की टाइमिंग 12 बजे रहेगी और इकोनॉमिक्स सब शुरू होने वाला है। बहुत दिनों से बहुत सारे बच्चे लगातार मुझसे ये कह रहे हैं कि सर इकोनॉमिक्स शुरू कर दीजिए। मैं एनसीईआरटी पढ़ाऊँगा आपको इकोनॉमी की एकदम बेसिक से। तो बस जल्दी से जल्दी, जल्द से जल्द आपका इकोनॉमिक्स जो है वो मैं शुरू करूँगा, और मेरी कोशिश रहेगी कि अगले साल तक इकोनॉमी के कुछ जो महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं कम से कम वो हम पढ़ लें, समझ लें, ठीक है। चलिए, thank you very much, सभी को बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप लोगों को अनअकैडमी का कोई भी Subscription लेना हो तो आप मेरा रेफरल कोड यूज कर सकते हैं, सी के एल आई वी ई, ये मेरा रेफरल कोड है सी के लाइव, और इसको आप लोग ठीक है यूज करके अनअकैडमी का कोई भी Subscription अगर लेंगे तो 10% का आपको 10% का डिस्काउंट होगा। तो हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक के लिए शुक्रिया, देखते रहिए, बाय बाय, thank you, जय हिंद, let's crack it.